मेरा नाम अमित है और मैं पैदा तो आगरा में हुआ था 1960 में, लेकिन पला बड़ा दिल्ली में। पढ़ाई दिल्ली में ही हुई, स्कूल मेरा, और उसके बाद मैंने आर्किटेक्चर ज्वाइन किया। ये school of planning and architecture Delhi में है। वहाँ तीन साल रहा मैं, फिर तीन साल के बाद उसको छोड़ दिया और आ गया मैं वही तिलोनिया में। तिलोनिया में एक संस्था है, उस वक्त उसको बोलते थे social work and research centre. तो कुछ मेरे मन में भी था कि कुछ गाँव में काम करना है, मतलब अपना जो भी सीखा है उसको कुछ ऐसे लोगों के लिए इस्तेमाल करना है जो लोग को नहीं मिला है वो प्रिविलेज। तो वहाँ कुछ समय रहा। तो फिर वहाँ तिलोनिया में रहा तो पहली बार मेरे लिए वो एक एक्सपोजर था कि गाँव कैसा होता है, गाँव के लोग कैसे होते हैं, क्या सोचते हैं। पहली बार तो मैं देखा कि वास्तव में लोग मिर्च से रोटी खा रहे हैं। तो ये फर्स्ट टाइम मेरे को ये लगा कि मतलब गरीबी सिर्फ एक ये इकोनॉमिक चीज़ नहीं है कि आपके पास पैसा नहीं है, आपने दे दिया उसको पैसा। तो जब गया था तब सोचा था कि कुछ लो कॉस्ट आर्किटेक्चर करूँगा और ये वो, लेकिन फिर वहाँ रहते हुए ये समझ आया कि अब लोगों के लिए अगर कुछ करना है तो लोगों की जो नीड है वो क्या है। तो घर तो सबके पास है ही जैसा वैसा, तो फिर उनकी क्या ज़रूरतें हैं। तो उसमें यही था कि गरीबी है और शोषण है, फिर सामाजिक ढांचे राजस्थान में बहुत जात का बड़ा सिस्टम है ना, तो वो सारी चीज़ें समझ आए। तो फिर एक वहाँ ये जैसे खेमराज चौधरी करके एक था वहाँ पर, जो भी गांव का लड़का था, जाट था, वो काफ़ी समय से कर रहा था वहाँ काम। और एक सत्यन करके था आदमी वहाँ पर, वो ये दोनों ही एसएफआई के या किसी स्टूडेंट्स, लेफ्ट स्टूडेंट्स यूनियन में काम कर चुके हुए लोग थे ये। तो उनके साथ ये बहुत डिस्कशन चलता था कि ये जो तिलोनिया या ये जो मॉडल है कि हम ये मानते हैं कि लोगों के पास पैसे नहीं है, उन्हें पैसे दे देना है, ये कहाँ तक सही है। मतलब पैसे आप देते रहोगे और वो बनिया और जाट और राजपूत और दलित वो सब वैसा ही रहेगा, वो ढांचों को कुछ नहीं करोगे तो फिर कोई मतलब नहीं है। और जब तक ये जो सत्ता के जो ढांचे हैं, सामाजिक हों चाहे आर्थिक हों, उनको जब तक हम नहीं तोड़ेंगे तब तक कुछ नहीं बात बनेगी नहीं। तो ये पहले बार मैं गया था तो चार छः महीने रहा, फिर दोबारा फिर मेरे फादर को बहुत लगता था कि आर्किटेक्ट हो जाना चाहिए इसको, मतलब कुछ बन जाना हो जाना चाहिए उसकी एजुकेशन। तो फिर एक साल वापस मैं आर्किटेक्चर में गया।
लेकिन फिर फिर मैं वहाँ से निकला तो एक लो कॉस्ट आर्किटेक्चर वाले के पास चले गए। एक और दोस्त भोपाल में काम कर रहा था, उसके साथ दो चार महीने वहाँ रहा। फिर अहमदाबाद में एक वो आसाग करके संस्था है तो तो उसके साथ छः महीने कुछ किया। फिर अल्टीमेटली मैं वापस, फिर मुझे लगा ये छोड़ो, ये आर्किटेक्चर का चक्कर से कुछ नहीं होने वाला, वापस तिलोनिया में चले गया। तो वहाँ तब तक ये खेमराज तिलोनिया छोड़ के झाबुआ आ चुका था और इस ये भी अकेला था, तो फिर इसके साथ मैं आ गया यहाँ पर अलीराजपुर, हम आ गए दोनों। और झाबुआ में ये खेमला के घर रहता था। तो हम तो जब पहुँचे तो उसने ये इंट्रोड्यूस किया मेरे को कि वो खेमला का फादर था जो चेना करके, तो वो पहले एक सोशलिस्ट मूवमेंट हुआ था झाबुआ में बहुत स्ट्रांग, जो मामा बालेश्वर दयाल का, तो उसके साथ वो था लाल टोपी में, लाल टोपी बोलते थे क्योंकि वो सब लाल टोपी लगाते थे। तो खेमराज ने उसको बताया कि ये भी एक और अपने साथ रहेगा, ये भी यही काम करने के लिए आया है। तो बस वहाँ रहने लगे हम। शहर वालों की बहुत ज़्यादा शंका थी उनके प्रति ना, सभी आदिवासियों के बीच में, क्योंकि हर समय उनको तो वो लूटने का ही संबंध था उनसे। तो खैर मैं भी पहुँच गया वहाँ, तो उनके घर में हम रहने लग गए। तो उसकी माँ जो थी वो काफ़ी बड़े लाड़ प्यार से रखती थी हमको, मेरे को। तो वो मतलब लिटरली उसकी माँ ने वो भाषा सिखाई। तो वहाँ हम रहते रहे। फिर वहाँ से हम गाँव में जाते थे मीटिंगें करने दोनों। तो जहाँ भी किसी भी गाँव में जाते थे, मतलब इनके ही खेमला के साथ में उसके जो भी कॉन्टैक्ट्स थे इधर उधर, बहुत बार लोगों लोगों को तो पूछते थे, वो बोलते थे नहीं हमें कोई तकलीफ नहीं है। फिर हम उनको बताते थे देखो तुम तुम्हारे गाँव में नाकेदार आता है तो क्या करता है, पटवारी मुर्गी खाता है, ये नहीं होता वो नहीं। तो फिर वो कहते थे हाँ हाँ ये सब होता रहता। लेकिन वो लोग भी बड़े मस्त टाइप के लोग थे पूरे, मतलब उनका तो ऐसा तो है, अब जो भी है गरीब है या कुछ भी है, लेकिन हर समय तो याद नहीं करना चाहता ना। तो ताड़ी वहाँ होती थी, तो बस ताड़ी पी के मस्त रहते थे। मतलब ऐसा नहीं था कि हर समय वो रो रहे और शोषण हो रहा है, ये हो रहा है, हो रहा है। तो वहाँ की भी बहुत स्ट्रांग अपने दिमाग में, मतलब पहली बार मेरे लिए ऐसी गरीबी देखना कभी देखा नहीं था ना, ना सुना था वो कि जैसे अभी खेमला के घर का हमने, इसके खेमला की पत्नी थी और दो तीन बच्चे थे, और उसके घर में जो है ना एक घट्टी, वो जो अनाज पीसने की, उसके अलावा कुछ बड़ा आइटम था ही नहीं। मतलब लिटरली रात को ऐसे होता था कि वो खाने को नहीं है तो बच्ची रात को भूखी रोती थी वो फिर। तो ये इसकी माँ जो उसको शराब पिला देती थी महुए की, कि सो जाएगी करके। और हाट से जो है ना बिल्कुल जो सबसे रद्दी ज्वार होती थी वो लेके आती थी सस्ती, और उसकी वो राबड़ी बनाते हैं, मतलब दलिया एकदम पानी टाइप का, उसी को एक टाइम पूरा पी पी के जीते थे। और उसके बावजूद जो पूरे शहर के लोगों का था कि ये भीलड़े हैं, बंदर है, ये बकवास है, इनको मतलब एक ही मकसद है कि इनसे जितना एक्सट्रैक्ट कर सकते हो हर इंसान करता था, चाहे वो चक्की वाला है, आटा चक्की में जाओगे तो वहाँ वो आटा निकालेगा। तो गुस्सा भी आता था, मतलब ये सब क्या हो रहा है करके।
तो वहाँ रहे तो ये सारा बेसिकली अपने लिए ही पहली बार लर्निंग था कि कैसे लोग जी रहे हैं, क्या उनकी क्या दुख सुख है, कैसे सोचते हैं अपने ज़िंदगी के बारे में, भाषा उनकी सीख रहे थे। तो बहुत सारी अजीब अजीब बातें वहाँ ही पता लगी आदिवासियों के बारे में। तो बस ये सब मीटिंगें होती रहती थी, गाँव में जाते रहते थे। फिर एक बार एक तालाब का मामला चल रहा था वहाँ पर, तो मतलब कोई तालाब बन रहा था, तो उसमें हमको लगा कि ठीक है इसमें जाके अपन भी कुछ काम करते तो मजदूरों से दोस्ती हो जाएगी वहाँ पर। तो फिर उसमें हम जाके वहाँ मजदूरी करने चले गए दोनों। तो मेरा तो पूरी हालत ख़राब हो गई, क्योंकि मेरे से तो कभी मैं तो ज़िंदगी में कोई ऐसे लेबर काम ही नहीं किया ना। तो फिर मैंने कहा मैं तो घर जा रहा हूँ फिर, तो मैं घर भाग गया वहाँ से, फिर वापस आ गया, ऐसे करके चलता रहा, मतलब रहा नहीं जाता था। और खेमला के घर खाते थे तो ज्वार खाते थे वो लोग, ज्वार की रोटी, वो भी हमको खाई नहीं जाती थी। तो फिर थोड़े दिन में ये हुआ कि हर हफ्ते में हमको लगता था कि हम बीमार हो गए, क्योंकि कुछ खाने को ही नहीं मिलता था <laughs> हर संडे को। और मतलब एक वो उमराली हाट में एक वो मिर्ची बड़ा मिलता था, तो वो हम डेस्परेट होते थे उसको <laughs> खाने के लिए। तो फिर करके हमने डिसाइड किया कि नहीं खुद अपना खाना अलग बनाना चाहिए, तो फिर अलग रह गए वहाँ पर, उसके साइड में ही एक और घर बना के। तो हमने कहा कि तेल तो खाना पड़ेगा, तेल के बिना कुछ नहीं होगा। लेकिन फिर क्या होता था, वो पूरा घर जो है ना, तेल का जब आवाज़ आती थी ना वगारने की, एक तो वो स्टोव हम लेके आए पंप वाला, वो बड़ा सू करके आवाज़ करता था, और वो तेल की आवाज़ से पूरा घर के औरतें बच्चे वो झांकते रहते थे आके कि ये क्या बना रहे हैं, अच्छा अच्छा। तो फिर वो सब, फिर हमको लगा ये ठीक नहीं है यहाँ पर रहना, तो अलग रहना चाहिए, फिर और कहीं रहे जाके। तो वो घर वाले ऐसे थे कि वो हैप्पीली कभी भी हम जाते थे ना ताला लगा के, वो ताला खोल देते थे और जो सामान होता था ले लेते थे, और उनको लगता नहीं था कि ये कुछ गलत कर रहे हैं ना। तो ऐसे सब चल रहे थे। तो वो खैर उस डैम पे फिर ये हुआ कि उस डैम पे काम करने से लेकिन बहुत सारे मजदूरों से दोस्ती हो गई जो काम कर रहे थे। तो फिर वो डैम के इशू पे लोगों को पूरा हिसाब किया था लोगों के साथ कि चार रुपए मजदूरी मिलती है और कितना पैसा हमें मिलता है, तो कितना पैसा ये पर डे ये ओवरसीयर और ये इंजीनियर और ये सारे मिल मिला के खा जाते हैं। तो फिर वो तो जो वहाँ लोग थे वो इस टाइप के थे, मतलब बहुत ही ज़बरदस्त टाइप के थे, तो उनको तो जज गया ये हिसाब, तो उन्होंने खुद ही बोल दिया कि अब हम काम बंद कर देंगे। तो वो उस इलाके में ये सब भी बहुत चलता है ना, पूरा चोरी चकारी मर्डर ये वो बहुत मामला था। तो वो तो जो है तीर वीर लेके चले गए वहाँ पर, और उन्होंने सीधे नेक्स्ट डे डैम पे बोल दिया कि अभी जो भी काम करेगा साला मारेंगे इसको, कोई काम नहीं करेगा आज। तो पूरा 400-600 कितना मजदूर थे, बंद करा दिया काम। फिर इन लोगों ने खेमला ने तय किया कि पूरा रैली लेके जाएँगे Alirajpur, जो तहसील हेडक्वार्टर था। तो उस समय ये गोपाल कृष्णन करके है, अभी वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ़िस में है, वो एसडीएम था तब। तो ये नया आईएएस जो आते हैं वो काफ़ी जोश में रहते थे ना। तो फिर वो आ गया बीच में, उसने कुछ फिर, लेकिन ये तो माने नहीं, गए Alirajpur. वहाँ पर फिर इनका जो सेटलमेंट हुआ तो उसने कहा कि नहीं मैं रेट बढ़ा दूँगा। तो वो फ़र्स्ट सक्सेस हो गया कि जहाँ लोगों का स्ट्राइक हुआ और उन्होंने मजदूरी उनको बढ़ाना पड़ा। तो फिर ये बात फैल गई कि ये कुछ आ गए हैं जिनका कि ये है। लेकिन शुरू से ही फिर क्या हो गया, चालू हो गया इनका सब, क्योंकि किसी को आदत नहीं थी, कोई संगठन इस इलाके में तब तक था नहीं यहाँ पर। एक ही एमपी में जो हमें पता था वो संगठन था जो शंकर गुहा नियोगी का, है ना, छत्तीसगढ़ में। और कुछ महाराष्ट्र में थे उस समय ये भूमि सेना, श्रमिक संगठना, कष्टकरी संगठन, इस टाइप के जन संगठन जिस नाम से जो जाने जाते हैं ना, उस तरह के, जो पार्टी में नहीं है, एनजीओ नहीं है ऐसे। तो इस इलाके में तो कोई नहीं था। तो ये एमएलए जो वहाँ का था उसने ये प्रचार फैला दिया कि ये नक्सलाइट है, ये नक्सलवादी है, तो इनको क्यों आए हैं यहाँ पर, ये शुरू से ही पीछे पड़ गए कि इनको भगाओ यहाँ से। लेकिन वो तिलोनिया का हमको फिर बहुत सपोर्ट था ये बंकर का, मतलब एक ब्लैंकेट एक तरह से सपोर्ट था कि वो ठीक है, वो अपने ही लेटर पैड पे, वो उस समय प्लानिंग कमीशन का एक सदस्य था एनजीओ की तरफ़ से। तो हम भी टेक्निकली उसी के एसडब्ल्यूआरसी का ही एक शाखा टाइप थे झाबुआ में। तो फिर हम कहते थे कि ठीक है, अगर हम नक्सलाइट हैं तो प्लानिंग कमीशन में भी नक्सलाइट है, तो करके वो, लेकिन वो तो चलता रहा लगातार, वहाँ से शुरू हुआ तो। फिर और फिर वहाँ से ये जंगल तरफ के इलाके के कुछ लोग हमको मिले। उसी गाँव का एक आदमी था जो वहाँ खेती कर रहा था जंगल में, गुलाब। तो फिर समझ आया कि ये फॉरेस्ट एनक्रोचमेंट का बहुत बड़ा चक्कर है कि बहुत सारे गाँव हैं, उसने बताया, जहाँ जंगल में खेती है लोगों की और फॉरेस्ट वाले करने नहीं देते। तो फिर वहाँ एक मीटिंग रख के मथवाड़ में, ये अट्ठा में, और उसने ही पूरा करीब 25 30 40 गाँव के लोगों को बुलाया उसने खुद ही अपने इनिशिएटिव पे। फिर हम भी वहाँ गए। तो फिर हमको लगा कि हाँ, ये एक ऐसा मुद्दा है जिसके अंदर ज़्यादा लोग जुड़ सकते हैं एक साथ। तो फिर हम वहाँ से निवाड़ वाले मुद्दे में, निवाड़ बोलते थे मतलब जंगल की जो खेती है उसको, उसमें चले गए। फिर वहाँ से वो जो लोग मीटिंग में आए थे उनके फिर गाँव में घूमना शुरू किया, नए हर एक गाँव दूसरे गाँव, ऐसे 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 हम फिर पूरे इलाके में घूमे। मतलब पहाड़ था पूरा का पूरा, तो हर जगह जाने के लिए आपको दो चार पाँच छः किलोमीटर पहाड़ में चलना ही पड़ेगा। तो फिर ये चलने लगा। फिर बहुत सारे इसी तरह वो पूरा मथवाड़ रेंज था एक, जो उसमें नर्मदा के किनारे के भी गाँव, ये जलसिंधी से लेके पूरे थे।
तो ये वहाँ पर हमें समझ आया कि कोई भी डेवलपमेंट आप किसी का करना चाहते हो तो उसका डर अगर इतना ज़बरदस्त है तो फिर डर निकले बिना कुछ नहीं हो सकता। तो वहाँ क्या होता जैसे ही आप पहाड़ पे कोई भी धोगड़िया बोलते थे पैंट कमीज वाले को, वो जैसे ही कोई धोगड़िया पहाड़ में प्रस्तुत होता था ना, वो कुत्ते भौंकने लगते थे गाँव के। तो गाँव वालों को पता लग जाता था कोई एलियन आ गया, मतलब भग जाते थे लोग, छुप जाते थे, निकलते नहीं थे, क्योंकि उनको डर था कि कोई नाकेदार आ गया तो वो पीटेगा या कुछ ना कुछ लफड़ा होगा, साला लकड़ी क्यों लाया, ये क्यों किया, वो क्यों किया। तो ये स्थिति था। तो हमें लगा जब तक ये डर नहीं निकलेगा तब तक और आगे क्या करेंगे इसके अलावा। तो ऐसे होता था कि मीटिंग होती थी वहाँ तो पटेल या सरपंच, सरपंच तो तब तक थे नहीं वहाँ पर, पटेल आके बैठ जाता था या जो भी मुखिया गाँव का ना दलाल टाइप रहता था एक ना एक, तो कोई भी कुछ नहीं बोलता था। हम बोलते थे नाकेदार मुर्गी खाता है, माँगता है, नहीं माँगता, पैसे माँगता है, नहीं माँगता है, बहुत अच्छा है नाकेदार, हमको सब मदद करता है वो करके पूरा मीटिंग में कुछ नहीं बोलते थे। फिर हर इनवेरिएबली होता था कि मीटिंग के बाद तो कोई ना कोई हमको बोलता था ठीक है तुम मेरे घर चलो रुकने के लिए, और फिर वो घर ले जाके पूरी रात कहानी सुनाता था कि हमारे गाँव में तो ऐसे हुआ, वैसे हुआ, ये हुआ, और ये पटेल के सामने कोई नहीं बोलेगा, पटेल भी उनके साथ मिला है, ये हुआ करके। तो हर समय ये फिर हमको समझ आ गया ना गाँव का कैसा ढांचा है, किस तरह से गाँव के अंदर भी कुछ लोग हैं जो सरकारी तंत्र के साथ जुड़े हुए हैं। तो हर जगह जब हमको पता लगता था कि कोई पिट गया तो वहाँ हम पहुँच जाते थे उसको समझाने के लिए कि शायद ये कुछ राजी हो जाएगा कंप्लेंट करने के लिए। लेकिन वो होते नहीं थे, मतलब वो इनवेरिएबली ये होता था कि बहुत गुस्से होते थे क्योंकि उनको उसी समय पिटे होते थे, लेकिन जब बात आती थी कि चलो अब जाएँगे क्या कुछ करने के लिए, तो वो बोलते थे नहीं जाएँगे। और हमारा भी था कि हमारा ये कंडीशन था कि जब तक पूरे तुम्हारे कम से कम फलिया होता था वहाँ पर ना, अलग अलग फलिया गाँव के अंदर, तो एक फलिया के लोग यूनाइटेड नहीं होंगे तब तक हम इंडिविजुअल कंप्लेंट नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा उनको भी हम कहते थे कि अगर करना है तो ये कोई खेल नहीं है, है ना, इसके लिए तो बहुत पंगा होगा क्योंकि इतने साल से वो खा रहे हैं, अब तुम बोलोगे नहीं देंगे तो वो तो बहुत रिटेलिएट करेंगे। तो दो साल तक तो कोई किसी ने कुछ हमारा बात सुना नहीं, मतलब कोई भी कोई कंप्लेंट करना चाहता नहीं था। फिर एक केस मथवाड़ में हो गया, एक बंदा आ गया अचानक जिसने कहा कि मेरे को नाकेदार ने पीटा, ये किया वो किया, और मैं उसका कंप्लेंट करना चाहता हूँ। तो हमें तो विश्वास ही नहीं हुआ कि ये करना चाहता है। और वो बहुत गरीब आदमी था, गोरी था, मतलब जानवर चराता था गाँव के। फिर उसके गाँव में तो करीब उसके फलिया में छह ही सात घर थे, तो उनके साथ फिर एक महीने तक उनके साथ ही मीटिंग चलती रही कि अगर करना है कि नहीं करना है। तो वो सब कह रहे थे कि हाँ हम इसकी मदद करेंगे। तो फिर काफ़ी जब हमको लगा कि हाँ ये आ, मतलब ये डटे रहेंगे, हटेंगे नहीं पीछे, तो फिर ये एक केस हो गया जिसमें उन्होंने कंप्लेंट किया और एक साल तक वो डिप्टी रेंजर और रेंजर उनके फलिया के वहाँ एक नाला था तो वो उस नाले को क्रॉस करके आया नहीं इनके घर में और कुछ नहीं हुआ इनको। तो वो एक और इस इलाके का एग्जाम्पल बन गया कि देखो नाकेदार को भी अपन कुछ बोल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वही राजा है यहाँ का। तो वो एक पॉजिटिव हुआ। फिर सेकंड इंसिडेंट वहाँ पर हो गया था इसका, ऐसे ही फिर बारिश के मौसम में वो खड्डे खोदने आते थे, प्लांटेशन, कि जो लोग संगठन में है उनका प्लांटेशन खोद दो। तो वो वो खोदने आ गए थे तो फिर औरतों ने उसको विरोध करके भगा दिया मजदूरों को, तो वो रुक गया। फिर ऐसे धीरे धीरे करके, और हर बारिश में कुछ ना कुछ ड्रामा होता ही था, हर बारिश में और हर होली में कुछ ना कुछ ड्रामा होता था। मतलब कोई पिट गया, किसी को पकड़ के ले गए, कुछ हो गए, ये हो गए, वो हो गए। मगर वो संगठन फैल गया करीब 40-50 गांव में उस इलाके में, और ये बहुत सबको क्लियर हो गया कि ये संगठन में जाने में फ़ायदा है, लेकिन बहुत कठिन है। मतलब मार, और हर एक ने जो संगठन में था, संगठन के नाम से मार खाया है, हर एक ने खाया होगा वहाँ। हर एक को जिस जिस जो जो मीटिंग में आया था उसके घर से उसको पीटा, पकड़ा और जेल में डाला। और उनको खूब गाली देते थे कि बुलाओ अभी उनको, वो तुम्हारे जमाई है, वो तुमको रोटी देंगे, वो तुमको बचाएंगे ना, बुलाओ उनको, और जाओगे संगठन में तो मार खाओ। क्योंकि पहले से ये बात होती थी कि ये सब होगा। तो फिर वो मार खाने के बाद भी संगठन में रहते थे, तो इसलिए वो बहुत स्ट्रांग पूरा मामला बन गया था। दूसरा हमारा क्या था कि ये तिलोनिया और बंकर फंकर के कांटेक्ट से हम भी जो सेक्रेटरी वेक्रेटरी टाइप के लोगों से भी हम मिल लेते थे जाके, और ये सारा कहानी जब सुनाते थे तो हर एक को ही पता था कि यहाँ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में बहुत करप्शन है। तो वहाँ से भी उस समय हमको बहुत मदद मिला एडमिनिस्ट्रेशन से, ये जो कलेक्टर और इस टाइप के और सीनियर एडमिनिस्ट्रेशन से काफ़ी मदद मिला। तो वो एक तरह से आ, मतलब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आइसोलेट हो गया उस समय, ऐसे हुआ, वो हो पाया, वो जो शायद आज संभव नहीं है। <clears throat> तो फॉरेस्ट का मामला लोगों को समझ आ गया कि हम संगठित होकर इनको मार पीट ये सब बंद हो गया, मतलब जो बहुत ही मतलब ब्रूटल टाइप का जो बिहेवियर था ना वो तो ख़त्म हो गया। तो ये एक फेज था संगठन का। तो हाँ, तब तक हम ये शाहदा से, शाहदा में एक संगठन था श्रमिक संगठना, तो वहाँ हम श्रमिक संगठना को देखने की वो लोगों ने कैसे संगठन किया, क्या किया, तो वहाँ से ये जिंदाबाद लेके आ गए थे, वो लोग जिंदाबाद करते थे, तो फिर ये जिंदाबाद सीख के आ गए थे वहाँ से, तो जिंदाबाद चालू हो गया। ऐसा था हमारा कि वो संगठन टाइप से अभी भी हम याद करते हैं तो हमारी संगठन जैसे उनके साथ रिश्ते नहीं थे, मतलब लोगों से हमारा ना ग्रेजुअली बहुत घरेलू टाइप के अच्छे रिश्ते बन गए थे। ज़्यादातर तो हम लोगों के ही घर में ही खाते थे, रहते भी उन्हीं के घर सोते थे मतलब डेली ऐसा ही होता था। और जो थोड़े लगते थे कि ये बात करने वाले तो उनके घर ज़रूर सोते थे जाके। तो उनके पूरे परिवार से, उन लोगों से मतलब फिर परमानेंट दोस्ती हो जाती थी। क्योंकि फिर वो पूरी रात अपनी पूरी ज़िंदगी की कहानी सुना देता था। उसके पत्नी, बच्चे, बूढ़े सब वहाँ ही रहते थे। तो और वो आग में बैठे रहते थे मतलब बारह एक दो दो बजे तक वो सुनाते जा रहा कहानी अपना, कुछ कुछ। तो वो सभी से इस तरह के संबंध हो गए थे। अच्छा। ऐसा नहीं था कि महिला संगठन नहीं था वहाँ पर कोई अलग से, खेडूत मजदूर में। लेकिन था कि महिलाओं को आना ही है, क्योंकि सभी को आना ही है, जिसका भी खेती है सबको आना है। तो महिला भी है, उसको आना है। वो इन और रैलियों वगैरह में भी महिलाएँ आती थी, इक्वल नंबर में नहीं आती थी, आदमी ही ज़्यादा आते थे, लेकिन आते थे। फिर बाद में ये हमारे साथ और जैसे सिल्वी जुड़ गई, ये फिर बीना करके एक लड़की थी वो आई, तो फिर ये अलग से महिलाओं की जयश्री आई, और फिर इन लोगों ने जैसे सिल्वी पहले आई थी तो उसके साथ ही शुरू हो गया था कि ये महिलाओं का अलग मीटिंगें करना, उनके साथ उनके लिए अलग शिविर करना। तो फिर जैसे कुछ समय मुझे याद है कि ऐसे पैरेलल शिविर भी होते थे, जो शिविर आदमी के साथ हुआ वही शिविर महिलाओं के साथ होता था। जब भी गाँव में जा रहे तो पूरा दिन गाँव में स्पेंड करते थे। फिर महिलाओं के मीटिंग अलग होगा, बच्चों के साथ खेलेंगे, कुछ देर खेलते थे, गाने सिखाते थे उनको बैठा के, आदमियों का अलग मीटिंग होगा, ऐसे होता ही था। तो इसलिए महिलाएँ उसमें जुड़ी थी।
ज़्यादा उस दौरान जो रिप्रेशन हुआ है वो ऐसी घटना तुम लोगों पर भी अगर कुछ हुआ हो उस दौरान शुरुआती दौर में और
सबसे पहले तो खेमराज पिट गया था वहाँ, है ना। तो सबसे पहले ही ये दो तीन साल के के टाइम में ही वो एक कुछ लोगों को फॉरेस्ट चौकी में लेके गया था। कुछ उनका प्रॉब्लम था, कुछ उनका कागज़ नोटिस दिया था उसके बारे में। तो उसको फॉरेस्ट चौकी में अंदर बुला लिया और उसको बंद करके फिर पीटा। करीब आठ दस नाकेदारों ने मिलके खूब पीटा उसको और उसको बीड़ी के निशान विशान जला दिया था उसको, हाथ और ये सब हो गया था। तो ये एक घटना हो गई थी। फिर इसके खिलाफ काफ़ी सारा आंदोलन हुआ, रिटेलिएट हुआ, ये हुआ हुआ। <clears throat> उससे संगठन बहुत मजबूत बन गया था। मतलब उसी से फिर एकदम यूनाइट हो गए थे सारे लोग कि ये कैसे क्यों मारा इनको करके। तो गाँव वालों के साथ तो लगातार मैं बताया ना, जैसे वो पिट गया, वो देवाजिया को पीट दिया था। फिर खुड़ाम्बा और ये पाँच गाँव थे, खुड़ाम्बा, आंबा, फिर काकड़सिला और जलसिंधी का एक ऊपर का भील फलिया था उमरला, है ना, और एक चिखलदा का फलिया था।
भील फलिया था। तो ये पाँच फलिया इनके बड़े कोहेसिव थे, इनके पूरे रिश्तेदारियाँ ये वो थी। तो इन पाँचों में से पच्चीस लोगों को पकड़ के ले गए थे बाँध बाँध के, और उनको पाँच दिन तक गायब कर दिया। और फिर जब हम अलीराजपुर आए, एसपी को इसको खबर किया, तभी भी यही था ये गोपाल कृष्णन, कलेक्टर था तब। तो एसपी और इस कलेक्टर ने बताया कि आप लोगों ने जो है डाक बंगले में तोड़फोड़ क्यों किया जाकर? तो उन्होंने पूरे डाक बंगले में एक सीन सेट कर दिया था, पूरा कुर्सी, मेज, दरवाजे, शीशे तोड़ दिया और रिपोर्ट लिखा दिया कि ये लोग आके जो है तोड़फोड़ कर दिया। तो फिर बहुत बड़ा धरना हुआ, तो उन लोगों को बहुत पीटा गया था। तो वो एक बड़ा घटना हुई थी वहाँ पर। फिर एक बार जो था एक कीटी कांड हो गया था। कीटी एक गाँव था, वहाँ प्लांटेशन कर रहे थे। तो वो रात में हम सबको रात को दस दस ग्यारह ग्यारह बजे आके घर से उठा उठा के अरेस्ट कर लिया था सबको। तो फिर वो सबको अलग अलग जगह से अरेस्ट करके झाबुआ जेल में पकड़ा, पहुँचा दिया। फिर ये पूरा एसएएफ लेके चले गए वहाँ पर प्लांटेशन करने। तो लोगों ने भी फिर इनका बहुत सामना किया, भगा दिया इनको बेसिकली वहाँ से। बाकी ऐसे मतलब बाद में फिर नर्मदा के चक्कर में ज़्यादा पिटे, है ना। लेकिन इसमें ये होता था कि एक कांस्टेंट धमकी रहता था हर समय, है ना। कांस्टेंटली एक धमकी होती थी कि कब क्या हो जाएगा पता नहीं। तो एक पॉइंट पे हमारे ऊपर सबके करीब पचास साठ केस चल रहे थे। फिर कुछ भी झूठी शिकायतें जाके लिखा देते थे कि ये तीरों से हमला किया, ये किया, वो किया, नक्सलवादी है, कुछ भी थाने में रिपोर्ट बहुत सारी लिखा। तो हर समय ही कुछ ना कुछ रिपोर्ट थाने में जा रहा है, कोई सीआईडी का जाँच हो रहा है, कौन लोग है, क्या है, क्यों है, इस टाइप का एक पूरा मतलब आतंकित करने वाला माहौल बना के रखते थे। ये था उस समय। लेकिन संगठन तो चल रहा था उस समय, मतलब क्योंकि सबके मतलब हमने भी, हम भी फिर चुप तो नहीं रहते थे ना, सब लोग भी चुप नहीं रहते थे। तो हमने भी इनके ऊपर क्रिमिनल केसेस रजिस्टर कराए थे और हमने कहा कि ठीक है, हमारा तो धंधा ही है, हम तो घर छोड़ के आए, तुम लिखाते रहो साले केस जितने लिखाना है, लेकिन तुम क्या करोगे, तुम्हारा तो नौकरी है ना, तुम तो डरोगे। तो फिर वो बंद हो गए। फिर एक पॉइंट आ गया कि जब एसपी ने बोल दिया कि दोनों का शिकायत ही मत लिखो, बस पेपर पे लिख दो, कोई एफआईआर रजिस्टर मत करो, तो वो ऐसे ठंडे बस्ते में पड़े रहते थे। तो लोगों के साथ लगातार संपर्क था ना, और हर ऐसे मीटिंग, हर ऐसे आ, केस होते थे, मारपीट के बाद बहुत मीटिंगें होती थी सघन रूप से कि क्यों ऐसा हुआ। फिर पूरे संगठन के लोग वहाँ गाँव में जाते थे। जैसे 25 लोगों का जब मैं बता रहा हूँ ना, तो अट्ठा से वो गाँव खुड़ाम्बा करीब 20 किलोमीटर दूर है, लेकिन सारे संगठन के लोग वहाँ गए कि ये लोग आ, का खेती में हम काम करेंगे। जब धरने में कोई एक आदमी जाता था तो दूसरे लोग उसके लिए काम करते थे, पूरे लोग उसके लिए फालावनी करते थे। मतलब एक कल्चर बन रहा था, ऐसा नहीं था कि खाली सरकार से लड़ना है आपको, ऐसा बात नहीं था।
मेन एम था कि समाज में, देश में जो भी इस तरह के दबे हुए लोग हैं जिनको डरा धमका के रखा है, उसका पूरा सामाजिक परिवर्तन की ये लड़ाई है है ना। इसके अंदर ऐसा नहीं कि सिर्फ सर, सरकार से लड़ना है, तो दहेज के बारे में भी बात करना है, महिलाओं को क्यों पीटा है घर में, तो ऐसा नहीं था कि केवल सरकार से लड़ाई था। शराब को लेके बहुत सारा बातचीत होता था और रो, रोका भी लोगों ने कुछ समय के लिए। जंगल बचाने को लेके हुआ, मतलब आज तक अट्ठा में तुम जाओगे, वाकनेर में जाओगे, जलसिंधी उमरला फलिया में जाओगे, आज तक वो जंगल बचाया है लोगों ने। क्योंकि ये बात था कि ये जंगल हम हम नेवाड़ का कब्जा नहीं मांग रहे हैं, ये जंगल हमारा है, हम ये कह रहे हैं। तो हमारा है तो यूज भी हमें करने का हक है और बचाना भी हमको है, बचाने भी नाकेदार नहीं चाहिए हमको। तो ये पूरा एक मतलब लार्जर सोशल लड़ाई थी ये, और हमारा क्लियर ये बहुत समझ बहुत क्लियर था सभी का, पूरे ग्रुप का और संगठन को भी, कि जंगल मुद्दा हमारे लिए एक है, मुद्दा है, कोई भी प्रॉब्लम को लेके आप स्टार्ट करते हो, लेकिन मुद्दा अपने आप में इशू इम्पोर्टेंट नहीं है। इशू का इम्पोर्टेंस यही है कि उससे आपका राजनीतिकरण हो रहा है क्या, पॉलिटिसाइजेशन हो रहा है क्या लोगों का, उन्हें समझ आ रहा है क्या कि ये कौन सी व्यवस्था है जो ऐसे कानून बनाती है कि जिस जंगल में हम सदियों से रह रहे हैं, हमने इसे आबाद किया है, वो कौन सी व्यवस्था है जो ऐसा कानून बना रही है कि नहीं तुम्हारा जंगल नहीं है हमारा है, तुम हटो यहाँ से। तो उस पूरी व्यवस्था को समझना उस मुद्दे के मार्फत, है ना, ये मकसद था। और फिर उस एक नए समाज के लिए या नई व्यवस्था के लिए हमको संगठित होना और धीरे धीरे उसके तरफ बढ़ना, ना कि ये कि हमें निवाड़ मिल गया तो हो गया। तो लोगों का तो होता है, लोगों का होता है कि हमें तुरंत मेरी क्या समस्या है वो हल होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन हमारा एज अ पॉलिटिकल एक्टिविस्ट काम क्या है, हमारा काम ये है कि उस बात को लेके हम उसकी समझ बढ़ा सकते हैं कि नहीं। हर समय हमको सचेत रहना है, ऐसा नहीं कि हम उनसे लड़ लिए तो हो गया काम। हर समय अपने को सचेत रहना है, क्योंकि हमारे अंदर भी लालच है, हमारे अंदर भी है वो सारी कमजोरियां जिसके लिए हम दूसरों को बोल रहे हैं। तो वो जब तक नहीं निकलेंगी अपने में से, अपने समाज में से, तब तक कुछ नहीं सुधरेगा। तो ये जंगल की लड़ाई मतलब एक लार्जर लड़ाई का एक स्टार्टिंग पॉइंट है, और वो स्टार्टिंग पॉइंट कुछ भी हो सकता है, है ना, डैम हो सकता है, ये हो सकता है, वो हो सकता है। लेकिन वो समझ थी कि ये इसलिए नहीं लड़ रहे कि हम जंगल की समस्या हल करना चाहते हैं, इसलिए हल रहे क्योंकि हम पूरा हमारी जिंदगी को बदलना चाहते हैं। तो फिर शिक्षा की बात, स्वास्थ्य की बात, महिलाओं की बात, बच्चों की बात, हर तरह की बात उसका एजेंडा होता है संगठन का। फिर इस तरह का होता था। चुनाव हो रहा है तो पंचायत चुनाव में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, उसका बहुत एक्सटेंसिव मीटिंग और शिविर और खेलों के माध्यम से पूरा बात इस तरह का था। और दूसरा चीज़ ये था कि जन संगठन की कल्पना हमारे दिमाग में जो थी कि वो जैसे श्रमिक संगठना में भी आए तो हमें समझ आया कि ये लोग भी नंबर्स के मामले में चल रहे हैं पूरा ना, कि हमारा दो ज़िले में संगठन ये वो तो हम कह रहे थे हमारे चालीस लोग संगठन है तो उनको तो समझ ही नहीं आया कि ये क्या टाइप का है। तो खेमला ने भी वहाँ पॉइंट ढूंढ लिया था क्योंकि वो चुनाव लड़े थे और हार गए थे विधायक का। तो खेमला ने कहा, जब तुम्हारा तीन ज़िले में संगठन है, तुम विधायक का चुनाव कैसे हार गए फिर? फिर ये कैसा संगठन है जिसमें तुमको वोट ही नहीं देते? मतलब ये बहुत क्लियर था कि ये लड़ाई फॉरेस्ट की लड़ाई नहीं है है ना? ये एक सामाजिक परिवर्तन की लड़ाई है और वो लड़ाई में हमारे ज़िंदगी का हर पहलू है है ना? वो कोई पहलू उसमें अछूता नहीं है। उसमें मनोरंजन है, नाटक है, गीत है। तो ये बहुत हमारा मतलब इसलिए हमारा ये इंटेंसिव काम करने का बहुत इंसिस्टेंस था शुरू में कि ये ही सही तरीका है। भले चार गाँव में संगठन हो, लेकिन फिर वो मज़बूत होना चाहिए और उन सारे लोगों को पता होना चाहिए कि ये क्या चल रहा है पूरा चीज़। ऐसा नहीं कि आप भीड़ की तरह गए और भीड़ की तरह आ गए वापस। लेकिन ये हमारी इंसिस्टेंस थी तो इसलिए हमारे रैली में कभी भी मतलब तीन सौ, साढ़े तीन सौ का एक नंबर था जिसके आगे कभी पहुँचता ही नहीं था वो। दूसरा पैसे नहीं होते थे तो पूरा मतलब खुड़ाम्बा और अंजनवारा से अलीराजपुर पैदल ही आना होता था लोगों को। दो रात लगा के वो जाते थे और अपना खाना कच्चा तपेली, लकड़ी, फकड़ी सब कुछ लेके जाते थे और वहाँ जाके रांधते रहते थे, खाते रहते थे। <clears throat> तो ये था। तो वो हमारी बहुत इंसिस्टेंस थी। बाद में जाके वो कमज़ोरी भी बनी, है ना, जैसे एएमएस शुरू हुआ तो इनकी फ़र्स्ट रैली ही पचास हज़ार लोगों की थी। तो फिर ये भी एक डायनेमिक्स है कि एक माहौल बन जाता है पूरा और लोग खुद ही फिर उद्वेलित हो जाते हैं और कुछ ना कुछ अपने आप ही करने लग जाते हैं। उनके अंदर एक जागृत हो जाता है ना कि हाँ कुछ बदल गया अभी मामला। लेकिन ये बहुत क्लियर है, मेरी तो समझ अभी भी बहुत क्लियर है कि उस इंटेंसिव काम का कोई विकल्प नहीं है। आप कितने भी पचास हज़ार रैली कर लो, अगर आपने गाँव में इंटेंसिवली संगठित नहीं किया है लोगों को, है ना, और वो उसकी कंटिन्यूटी लगातार बनाए रखना, उन सब के बीच में आपके लोगों को एक ग्रुप में रखना, फलिया के लेवल पे, गाँव पे लेवल पे, वो बहुत डिफ़िकल्ट है। तो लेकिन वो इम्पोर्टेंट है। अगर वो नहीं होगा तो नहीं होगा परिवर्तन का काम। ये मेरा तो बहुत क्लियर समझ है। उस समय भी हमारा ये समझ बहुत क्लियर था। लेकिन उस जैसे जैसे फिर आपकी लड़ाई का दायरा बढ़ता जाता है है ना, जब तक आप छोटे इश्यूज़ में चल रहे हैं तो वो चलता रहता है। जैसे आप ऐसे मतलब एक तरह से कि जैसे जैसे आप सरकार की गर्दन और ज़्यादा ज़्यादा दबाते रहते हो मतलब आप उनको पुश करते रहते हो कॉर्नर में, फिर वो रिटेलिएट करता है और वो अपनी पूरी ताकत से रिटेलिएट करता है। उस समय आपको शायद नंबर्स की ज़रूरत होती है। फिर अगर नंबर्स नहीं है तो फिर आप फंस जाते हो।
तो वो था मेन लॉजिक उसका कि नंबर्स से, केवल नंबर्स से नहीं होगा। तो दोनों चीज़ कैसे कंबाइन वो हम वहाँ नहीं कर पाए। मतलब वो 40 गाँव के बाद वो समझ आया तो बढ़ाया एरिया को, बढ़ाना शुरू किया, लेकिन उस समय तक हम सब भी पस्त हो गए थे। और जो नए लोग आए वो उन्होंने ही बढ़ाया, जैसे जयश्री आ गई, फिर वो रवि आ गया, है ना, उसको बढ़ाया एरिया को, सोरवा साइड में चले गए तो वहाँ और पच्चीस, तीस, चालीस। ये था वो नंबर्स का मामला। तो इसीलिए हर समय रहता था कि ये जो ग्रामीण जो लोग हैं, आदिवासी हैं, जो सबसे मतलब जो आपका गरीब वर्ग है, उसी का, उसी को सबसे ज़्यादा सुदृढ़ बनाना, डर निकालने में और वैचारिक रूप से, वो ही मेन काम हमको लगता था हमारा। और वो तीखापन कार्यकर्ता का जो होना चाहिए, वो बनना चाहिए हर इंसान का, हर संगठन के कार्यकर्ता का, सदस्य का। तो उसके लिए बहुत सारा एफर्ट चाहिए। लेकिन इसीलिए ये था कि नहीं, हमको फैलाने के चक्कर में नहीं जाना है। इससे हमें खुश नहीं होना कि हमारे सौ गाँव हैं, दो सौ गाँव हैं। ठीक है, जितने गाँव हैं उसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, अपना बात हम पहुँचा पा रहे हैं कि नहीं पहुँचा पा रहे। तो फिर पत्रिका भी निकाला था बीच में, नई चेतना, कि लड़कों के लिए कॉलेजेस स्कूल में जाके भी मीटिंगें करते थे और रात को रह जाते थे हॉस्टलों में। शहर के भी जो बुद्धिजीवी वर्ग था उनके साथ कुछ इंटरेक्शन लगातार बनाने का कोशिश करते थे। मतलब सारे ही जो आदिवासी इलाके के कस्बे हैं वो पूरा ही आदिवासियों के शोषण पे टिके हैं। तो उनको तो अच्छा ही नहीं लगता था कि ये लोग जो हैं वो आगे जो आदिवासियों को बात कर रहे हैं और इतना ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से बोल रहे हैं और गाली दे रहे बनियों को, मुँह पे गाली देते थे। तो वो नारा जो लगाते थे ना कि ये कुणिन छे, तो ये तो नारा मतलब हमारा तो मानना है कि हमने ही निकाला ये नारा, ठीक है। ये नारा जैसे मुझे याद है हरसूद में लगाए थे ना, तो वो रैली में घूम घूम के लगाए थे बहुत सारा, ये किसका है, वो किसका है, ये किसका है। तो वो नारा बहुत पोटेंट नारा था। तो अलीराजपुर में जब जाके बोलते थे कि ये बंगला कुणीन छे, है ना, ये सोना चांदी कुणीन छे, तो वो तो बहुत घबराते थे। ज़्यादातर संगठन के ऑफिस शहरों में है, तो हमारा तो इंसिस्टेंस था कि शहर में नहीं होना चाहिए, गाँव में होना चाहिए, इस टाइप का है। दूसरे लोगों से भी अपने आप को रिफ्लेक्शन के लिए बातचीत करते रहते थे, जो प्रोग्रेसिव इस तरह के, उनसे भी बात करते रहते थे। लेकिन जैसे ये हमारे लिए ज़्यादा नेचुरल था कि श्रमिक संगठना में जाना, उनके साथ फिर काफ़ी समय बिता के सुनना उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया, और फिर उसके बारे में रिफ्लेक्ट करना। या सी एम एस एस जैसे था तो नियोगी हमारे लिए एक बहुत स्ट्रांग इन्फ्लुएंस था। जैसे कल भी मैं बताया कि वो केवल मुद्दा नहीं था, एक पूरे सामाजिक परिवर्तन की, गरीब वर्ग को आगे लाने की लड़ाई थी। तो सीएमएसएस में ये बात हमको दिखी थी उसमें, और कोई संगठन में नहीं दिखी उस समय के। और फिर ये चर्चाएँ गाँव में भी होती थी। वो एक फंडा हमको शुरू से बहुत था कि ये मतलब लोगों के बीच ही रहना है, क्योंकि हम एनजीओ से आए थे ना तिलोनिया से, तो वो बहुत क्लियर था कि ये नहीं करना, जीप नहीं लेना, मोटरसाइकिल नहीं लेना, है ना, लोग जैसे रह रहे हैं उनके जैसे रहना। और ये पूरा जो डी क्लासिंग फंडा था ना कि नहीं, हमारे अंदर बहुत सारी मध्यम वर्गीय बातें घुसी हैं, ना सिर्फ उपभोग की, दिमागी, है ना, जो आज तक भी हैं ही, लेकिन उनको निकालना है और उनको तो जिसमें इंडिविजुअलिज्म एक बहुत बड़ी बीमारी है, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट था कि नहीं, हम सब इंडिविजुअल्स हैं ही, क्योंकि बहुत स्ट्रांग इंडिविजुअल्स थे सारे के सारे। सिल्वी तो राहुल था और जितने भी थे, मतलब इवन खेमला वगैरह भी, वो सब सभी का अपना तो होता है कुछ ना कुछ ना ट्रिप, मतलब इंडिविजुअल खूबियाँ हैं सबकी और उनको पनपना ही चाहिए, ये भी एक बहुत स्ट्रांग था। तो कैसे हम एज ए ग्रुप इंडिविजुअल्स के विकास के लिए भी हम एक दूसरे के प्रति सपोर्टिव हों, है ना। किसी को किताब लिखने की रुचि है, किसी को गाने की रुचि है, किसी को आ, कुछ भी हो सकती है, तो वो भी वो उसको स्पेस मिले वो डेवलप होने की, लेकिन उसका व्यक्तिगत जो भी है वो ग्रुप पे हावी नहीं हो सकता, है ना, ये भी था। तो एक ये टू वे था मामला कि ऐसा नहीं कि आप ग्रुप पे हावी हो जाओगे ग्रुप डिसीजंस में। तो ये हर समय बहुत डायनेमिक्स चलता था और सब लोग जब आए तो ग्रुप को एक नया चीज मिला, तो वो सबने कंट्रीब्यूट किया और सबका ही एक दूसरे पर भी असर हुआ।
Cultural aspect in building up a संगठन बहुत प्रोमिनेंटली उसका एक दृश्य दिखता है whenever one looks thinks of KMCS. तो नारे, गाने, संगीत, नाच गान, ये सब का एक संगठन बिल्डिंग में तुम्हारा क्या कहना है कि how was, what kind of role it played, how important was it?
इस संगीत का क्या था कि एक तो रुचि थी हम सबको ही, मुझे भी उसमें काफ़ी इंटरेस्ट था, <clears throat> अच्छा लगता था। और दूसरा ये था कि आदिवासियों के बीच में उनके लिए नाचना गाना एक बहुत ही नेचुरल चीज़ है। मतलब मैं तो पहले शास्त्रीय संगीत सीखता था, तो मेरा ये हुआ कि मेरा आठ दस साल वायलिन को मैंने हाथ नहीं लगाया, बहुत मेरा रिएक्शन हो गया शास्त्रीय संगीत का कि ये जो है ना ये फालतू है साला कि कोई गा रहा है और अपन बैठे हुए बोर हो सुनते रहो, मतलब जब आप इन्वॉल्व ही नहीं हो। जबकि यहाँ का पूरा मामला ऐसा है कि हर एक व्यक्ति इन्वॉल्व है गाने में ना, उसमें ऐसा है ही नहीं कि आप अच्छा गाते हो बुरा गाते हो, सब गा रहे हो उसमें आप गा रहे हो। और नाचना भी ऐसा है कि वो ढोल जब बजता है तो आप खड़े ही नहीं रह सकते, मतलब आपका पूरा बॉडी वाइब्रेट करने लग जाता है, इस टाइप का ढोल है वो। तो इनके लिए तो ये मुझे लगा कि ये तो बहुत ही नेचुरल चीज़ है, मतलब ऐसे ही चलते चलते गाना फूट जाना मुँह से ना, ऐसे होता है।
और गाने भी इन लोगों के दो दो लाइन के गाने थे और वो पूरे इम्प्रोवाइज्ड होते हैं। तो ये चीज़ बहुत ही मज़ेदार है इस आदिवासी गाने का ना, कि आप चलते चलते कहीं भी गाना बना दोगे किसी के भी बारे में। सबसे पहले गाना एक वो नाकेदारों का चल रहा था, तो नाकेदार ठेकेदार, उनका एक गायना होता है जो मतलब एक्चुअली वो स्पिरिचुअल सॉन्ग है, जो पूरा तीन चार दिन वो देवी देवताओं का कहानी पूरा धरती का ये वो चलता है। तो उसकी ट्यून में हमने ये बना दिया था, मतलब सॉन्ग स्टोरी। तो फिर पूरा स्टोरी थी कि नाकेदार गाँव में आया, फिर वो कैसे बिहेव करता है, फिर हमने क्या किया, संगठन हो गए, इकट्ठा हो गए, और फिर हमने फाइनली उसको कैसे भगा दिया। तो एक बहुत ही पॉपुलर गाना हो गया था, मतलब लोगों को जैसे गायने में बाहर चढ़ जाता है, इस गाते गाते बाहर चढ़ जाता था। तो वो तो वो गांव-गांव में वो गाने हो गए थे। और मीटिंग में हम तो गाते ही थे शुरू में, और मीटिंग खत्म होने के बाद रात को दो दो बजे तक, बारह बारह बजे तक गाने ही गाते रहते थे, और लोग भी गाते थे, उनको बहुत मजा आता था। तो वो गाने बच्चे बच्चे सीख गए थे और नारे भी बच्चे बच्चे सीख गए थे। तो इनफैक्ट एक बार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने कंप्लेंट किया था ये कि हमें गाँव में जो है ना बच्चे बहुत बेइज्जत करते हैं। हम मतलब लिटरली ऐसे होता था कि इस घर में आ गया नाकेदार ना, वो बच्चे कहीं खड़े होके आवे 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 नाकादार ठेकेदार गाने लगते थे, है ना, कुकड़ी पानिया मांगे नाकादार ठेकेदार करके। और वो ढोर चराते, जानवर चराते हैं, तो जंगलों में रहते थे, तो देख लेंगे कहीं भी कोई आ रहा है नाकेदार, वो चिल्लाने लगते थे वहाँ से। तो वो बहुत ही स्ट्रांग था, तो मजा आता था, तो गाते थे बहुत सारा। तो बहुत सारे गाने, मतलब कोई भी गाने को फिर हम भी तोड़ मरोड़ भी देते थे उसको। तो, तो जैसे रैली में जा रहे हैं, जैसे वो गाना है ना कि अमरी लड़ाई चालू छे, तो अब वो कोई ऐसा बैठ के नहीं बना, आप रैली में जा रहे हो तो जा रहे हो, दिख रही है रैली पूरी और इतना जोश में है, बन गया वो अमरी लड़ाई चालू छे। तो फर्स्ट लाइन है उसकी कि अ, अलीराजपुर ने गोली माँ अमरी लड़ाई चालू छे, फिर आप जोड़ते रहो, फिर वो मतलब हर आदमी उसमें हर लाइन नई बन जाती थी। तो ऐसे बनते जाते थे, फिर उसमें जुड़ते रहता था। कोई भी देख रहा है तो ये बंगला वाला देख ही रहा, अमरी लड़ाई चालू छे, अमरे साथे जुड़ाई जा, अमरी लड़ाई चालू छे करके वो चलता रहता था। तो ऐसे बहुत सारे बने और उससे ताकत बहुत मिलती थी लोगों को, और बात बहुत अच्छी समझ आती थी। मतलब जितना भी आप भाषण लगाओगे ना, उससे अच्छा वो एक गाने में या नाटक में बात, मतलब कम्युनिकेशन का तो बहुत सुंदर मीडियम है। तो वो अ, मतलब एसेंस लोगों को उसी से समझ आ जाता था। तो ये एक हर समय मतलब जैसे मैं बताया कि बातें लोगों को समझाना, कोई भी मतलब ऐसा नहीं कि केवल इतनी की नाकेदार आएगा तो ये करना है कि वन नीति या वैश्वीकरण कुछ भी हो सकता है ना। तो फिर वो तो गीत एक माध्यम है जिससे लोगों को समझ आ जाता है। तो उसका स्ट्रेंथ है गीत का कि एक बात लोगों के मुँह में आ जाती है उससे।
तुम याद करके बताओगे कि कैसे कैसे बनते गए? क्योंकि बहुत पॉपुलर गाने रहे हैं।
फिर उसी की तर्ज पे बांधे बांधे बना दिया था। जब बाद में बाँध का बना था तो उसी की तर्ज पे बांधे बांधे बना दिया था और उसमें भी पूरी कहानी बाँध की चलती थी कि इससे क्या नुकसान है, फ़ायदा है, फिर हम क्या कर रहे हैं, हम लड़ रहे हैं वो। डैम के संबंध का गाना बता देता हूँ कि जैसे वो मुझे याद है कि ये लड़ाई नहीं वेला आवी रे छोरा। तो वो हम धड़गांव में कोई मीटिंग थी। तो यहाँ से हमारे तरफ़ से भी कुछ लोगों को जाना था तो मैं उनके साथ गया था। सभी वहाँ के महाराष्ट्र के भी लोग थे। तो वो गाना रास्ते में ही बना था वहाँ, धड़गांव जाते जाते ही बना था। तो फिर और मुझे याद है फिर वहाँ पर वो बन गया। और ये जो था ना ये, क्या बोला मैंने, कौन सा? लड़ाई नहीं वेला आवी रे छोरा, कोसली जुआर पाकती होती, कोसली वारू मकई वो, है ना, फिर खेती बाड़ी डूबी जैसे, खाने वेला करे वो, ऐसे करके उसमें तीन चार था कि खाने का, जंगल, जानवर का, और इस तरह का क्या प्रॉब्लम होगा। तो वो बन गया था गाना। और फिर वहाँ धड़गांव में किसी स्कूल या किसी एक ऐसे बिल्डिंग में सब इकट्ठे हुए थे, और वहाँ बहुत जोश में वो गाना गाया था सबने, बहुत जोश में, मतलब ऐसे लग रहा था कि अब बस जाके चार्ज कर देना है ना ये गाना गाते हुए। वो भी बहुत पॉपुलर गाना हुआ, नर्मदा आंदोलन में भी, दूसरे जगहों में भी वो काफी ज्यादा चला। फिर ये बांधे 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 तो था एक, मतलब उसमें जरूरी नहीं है वो नाकेदार और इसके थे, क्योंकि वो एक जनरल गाने भी थे। तो गरीब गेहूँ पकाड़े, गरीब खाए राबड़ी, गरीब कपास पकाड़े, लेकिन गरीब अनपुरिया उगाड़ला, वो नंगा घूम रहा है, इस तरह का भी था। तो फिर एक पॉइंट पे हमने तो मतलब यही कार्यक्रम करा था, है ना। वो हँसते भी थे लोग कि ये जो है ढोलकी लेके ही मैं तो गाँव में शाम को जाता था, और वो जवान जो लड़के लड़की थे ना पूरे, उनका एक नया ही जनरेशन हमारे देखते देखते खड़ा हो गया था वहाँ पर। तो फिर वो बस वो गाने का प्रोग्राम है करके, जैसे ये भजन मंडलियाँ होती थी वहाँ पर ना, ये कबीर पंथी और इन लोगों की, तो वो रात को पूरा रात भजन चलता था, चाय पीते रहते थे और वो अर्थ समझाते रहते थे। तो वो हमारे दिमाग में था कि ये बहुत अच्छा सिस्टम है और अपन भी इस सिस्टम में चले जाओ, वो लगता। तो वो हम उस समय वो भी करते थे। एक साल पूरा मेरे को याद है ऐसे ही मैं धंधे में था कि बस कहीं चले गए, फिर पहले से खबर होती थी तो पूरे आठ दस गाँव के लड़के लड़की लोग आ जाते थे और पूरा रात तीन चार बजे तक गाना गाते थे। फिर एक के बाद एक, मतलब वो कुछ क्रम से, और फिर उसके बीच में कुछ उसके बारे में लोग समझाते थे कि ये गाने में क्या बताया, देखो अपनी हालत ऐसी है वैसी है, ये सब बताया। तो वो चलता था। तो और फिर जवानियों का जवानियाँ पार्टी एक बना दिया था, तो वो रात को उनकी मतलब पूनम की रात को मीटिंग होती थी महीने में, और वो ढोल लेके ही आते थे। तो पूरा रात वो कल्चरल मीटिंग होती थी एक तरह से, कि पूरा नाचते थे और हर एक घंटे के बाद फिर एक मीटिंग होती थी, कोई एक इशू तय कर लेते थे, जैसे शराब का हो गया तो शराब के ऊपर ही गाने गाएँगे, शराब का नाटक करेंगे, और नाचते रहेंगे रात भर। घाट सब अपना अपना अनाज लाते थे, कुछ वो घाट बोलते थे जो, उसको रांध के खाते थे, सवेरे उठ के सब घर चले जाते थे। तो वो कल्चरल तो बहुत स्ट्रांग था वहाँ पर। हर साल फिर एक जंगल मेला हम करते थे जिसमें पूरे संगठन के लोग इकट्ठे होते थे, तो उसमें खेल कूद होता था, नाटक होता था और गाने गाए जाते थे माइक पे, कुछ वही कुछ इशू को लेके बातचीत होती थी। तो कल्चरल काफ़ी सारा होता था। फिर नाटक को यूज़ करते थे काफ़ी, जैसे जब भी कोई मीटिंग्स के लिए जाना है तो वो पूरा एक रोल प्ले को यूज़ करते थे कि पहले आ, क्या हो सकता है वहाँ पर, है ना। तो वो नाटक के थ्रू ही पूरा चीज़ सीन का प्रैक्टिस टाइप से हो जाता था कि अगर वो ये बोलेगा तो क्या करोगे, क्योंकि कलेक्टरों और ये अधिकारियों से बात करने का अनुभव ये था कि वो हर समय लोगों को घुमा देते थे और लोगों लोग भी घूम जाते थे। तो ये बहुत वो होता था कि नहीं, कैसे अपने बात में अपने को टिके रहना है। नाटक को बहुत यूज करते थे और गाने को यूज करते थे, तो ये था मेन।
ये पर संकलन है कहीं पड़ा हुआ गानों का?
हाँ, एक हमने किताब छापी थी उस समय हमारी, ये एक गाना था ना, एक गदर का गाना था, तो उसको हमने बारेली में मैंने किया था उसको, वो मैंने किया था मुख्य रूप से शायद। तो वो भी बहुत पॉपुलर गाना है, अभी भी बहुत पॉपुलर गाना है और बहुत अच्छा गाना मेरे को लगता है। झाड़ जंगल फोड़ी ने गाँव वसाड़िया आमू काठी हिम्मत करीने, फिर गाँव कुणीन छे मालिक कुण छे मजदूर कुण छे। तो वो एक गाना था जिसको बहुत गाते थे, आज भी हम गाते हैं उसको बहुत। फिर ये शाहदा वाले थे लोग जो श्रमिक संगठना के, इनके भी गाने थे, वो भी गाते थे, सभी गाते थे। संकलन तो वो एक ही किताब थी, फिर एक कैसेट भी हमने बनाई थी, अंजनवारा कांड के बाद में कैसेट बनाई थी, तो उसमें वो राहुल राम भी तब इंडियन ओशन नहीं हुआ था <laughs> तो बस हम ही थे सब, ये जयश्री थी, मैं था, राहुल था और सिल्वी भी थी शायद, तो एक कैसेट भी निकाली थी हमने। लेकिन हमारा क्या था ना, हम मतलब वो ऐसा हमारा, क्योंकि वो वो शायद मतलब जैसे लोग सिस्टमेटिक होते हैं ना कि चलो कैसेट निकाली तो अभी पाँच हजार कैसेट, फिर उसको पूरा कवर शवर करके एक प्रोफेशनल काम होके फैला दिया, वो हमारा नहीं होता था। वो बन गई, हम उसी से खुश हो जाते थे। इसीलिए हमारा मेन आज तक भी हमारी आदत ऐसे है, मेरी तो है खासतौर से, कि वो एंड प्रोडक्ट मतलब आपको दिखता नहीं कि बहुत कुछ हो गया अचीवमेंट, लेकिन हुआ उसके दौरान बहुत सारा कुछ, तो वो तो कुछ नहीं है, वो तो पूरा KMCS का ही कहीं रिकॉर्डेड नहीं है लिखित, मतलब अलग अलग लोगों ने लिखा है उसके बारे में यहाँ वहाँ अपने अपने हिसाब से। लेकिन वो वो एक किताब है, वो वागने वासड़ा, वागने वासड़ा नहीं, उसका मैं बताया ना, उसी की लाइन थी यहाँ, वो बता रहा था जो गाना, कुठा भरला कुणिन छे मोटी ठारली कुणिन छे, ये नाम से वो किताब थी।
Amit, मुझे NBA को I want to move towards NBA, but उसके पहले अगर KMCS के कुछ अभी तक के प्रोसेस में छूट गया हो, कुछ कहना बाकी हो, तुम्हें याद आया हो, तो वो करके फिर I ask you about the whole sir not NBA, I mean the Sardar Sarovar issue.
आगे बढ़ जाते हैं। मतलब वो नर्मदा के संदर्भ में भी कुछ कुछ KMCS का आएगा ही ना बात।
तुम जब अलीराजपुर आए उसके पहले तुम आर्किटेक्चर की पढ़ाई दिल्ली में कर रहे थे, तो बांधों के बारे में तुम्हारे व्यूज क्या थे क्षेत्र में आने से पहले, और सरदार सरोवर का मुद्दा how did you first come across it?
नहीं, पहले से तो मैं बताया ना, मैं तो आर्किटेक्चर कर रहा था, जिंदगी भर तो दिल्ली में रहा, तो कभी मुझे ये सब चीज़ों का कोई भान नहीं था। मतलब KMCS का एक मेन बात जो तुम कह रहे छूट गया, एक बात छूट गया, उसका जो पूरा कैरेक्टर था ना, वो कैरेक्टर ऐसा नहीं था कि दस लोग इकट्ठे हुए हैं और अब हमको कुछ कर देना, एक प्रोग्राम है, ये है, वो है, नहीं है। हम सब ट्वेंटीज में थे उस समय, तो हम सबको जिंदगी में बहुत मजा आ रहा था वहाँ रहने में, तो वहाँ रहने में ही मजा आता था, और वो रहना ही एक बड़ा एफर्ट भी था वहाँ पर, लकड़ी फोड़ने से लेके जो है ना खाना बनाना और रहना और खटमल और ये और वो सारा कुछ, लेकिन एक मजा था पूरा उस जीने में। इसीलिए हम कभी भी हर वक्त हमारा क्रिटिसिज्म था कि ये लोग साला नॉन सीरियस लोग हैं, ये हर समय हँसी मजाक करेंगे, कुछ भी बकेंगे, है ना, नॉन सीरियस है। तो ठीक है, आप मतलब ये एक हमारा सभी का मुझे लग रहा है उस समय का तो मूड था कि नहीं हमें जिंदगी भी जीना है, ऐसा नहीं कि हम कुछ लगे हुए हैं काम में, पिसे हुए हैं, दबे हुए हैं, कुछ नहीं है भाई, हमको मजा आ रहा है तो हम कर रहे हैं। तो वो तो था दिमाग में सभी के कि दुनिया बदलना है और बदलेगी और हम बदलेंगे ये वो, लेकिन ऐसा नहीं है कि नहीं बदलेगी तो हम यूजलेस है। तो हमारा वो मूड एक KMCS का था, और वो मुझे लग रहा है कि बहुत अच्छा मूड है और बहुत वो अच्छी तरीका है सोचने का। तो वो एक KMCS का पूरा जो था ना, वो बहुत ही, इसीलिए वो वाइब्रेंट मैं बोला कि वो ग्रुप बहुत वाइब्रेंट था। तो ऐसा नहीं है कि हमारी वजह से दुनिया चल रही है और हम बंद हो जाएँगे तो दुनिया रुक जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये बहुत क्लियर था हमारे दिमाग में। जैसे लोग बहुत हर समय ऐसे लोगों को बोलते हैं, स्पेशली मिडिल क्लास, कि अरे कितना महान त्याग कर रहा है, तो हम हँसते थे क्योंकि हमें पता था कि हम तो बहुत मजे से रह रहे हैं वहाँ पर। तो ये एक था KMCS का मेन चीज है ना, जिस वजह से वो लंबे चले भी लोग। आज भी उसमें से काफी सारे कार्यकर्ता हैं जो इसी तरह के काम में ही जुड़े हुए हैं। तो ये मुझे लगता है कि उसकी गेन ही, स्ट्रेंथ ही है और सीखने वाली चीज है, क्योंकि बहुत सारे आंदोलनों के तो कार्यकर्ता निकल जाते हैं, फिर वो पूरे ही कुछ और ट्रैक में भी चले जाते हैं।
बड़े बांधों के तो,
तो ये मतलब लोगों को जीवन को देख के ही एक लगा कमिटमेंट बना कि हाँ यही इनके साथ ही जीना है। तो जब हम ये डूब के गाँव में गए थे, ये जल सिंधी और ये वाले पूरे ट्रैक में एक बार खेमराज के साथ मेरे को याद है मैं गया था शुरू शुरू में, तब वहाँ लोगों ने कहा कि डैम बनने वाला है, ऐसा हमने सुना है।
तो उन्होंने कहा, अरे वो तो हम जब से बच्चे हैं तब से हम सुन रहे डैम बनने वाला है, अभी तो बना नहीं है, कहाँ बनेगा, कहाँ होगा, हमको भी पता नहीं था कुछ इसके बारे में। तो फिर हमको धीरे धीरे पता लगा कि हाँ ये डैम बन रहा है और शायद बनेगा ही, लेकिन हमारा उसमें कुछ वो नहीं, मतलब हमको नहीं लगता था कि हम उस आ, मतलब उसको इशू के बारे में हमने नहीं सोचा, क्योंकि उस समय कुछ शुरू ही नहीं हुआ था, मतलब सर्वेज हो रहे थे, वो टाइम पे था कि सर्वे हो रहे थे। और तो फर्स्ट टाइम कैसे पता लगा पता नहीं हमको डैम के बारे में, शायद हमको मतलब पहली मीटिंग मेरे को याद है कि ये मेधा, हाँ फिर हमको ये पता लगा शायद कि ये सामने पार में कोई घूम रहे लोग है ना, ये महाराष्ट्र में ये डैम के मुद्दे को लेके, उन्हीं लोगों ने शायद नदी किनारे वालों, मतलब अंजनवारा एक था जो नदी के किनारे के गांव में जलसिंधी मतलब वो काकड़सिला था और आंबा गांव था जो, क्योंकि वो जो मैं बताया खुड़ांबा वाले ग्रुप के साथ इन्वॉल्व था, वो लोग ज्यादा एक्टिव थे संगठन में। और ककराना भी था क्योंकि वो केमत वहां का था, तो ककराना, झंडाना, तो ये सब गांव थे संगठन में पहले से। तो फिर फर्स्ट मीटिंग मेरे को याद है कि एक बार हम मेरे ख्याल से अहमदाबाद में ऑक्सफैम का, ऑक्सफैम वाले ने मीटिंग बुलाया था, जिसमें मेधा थी और मैं गया था यहाँ से, हमारे यहाँ से, और ये आर्चवाहिनी से ये अनिल भाई आए थे। तो पहली बार मेरे को डैम के बारे में कुछ हो रहा है, मेरे ख्याल से वही पता लगा, उसी में पता लगा कि कुछ लोग उसके लिए कुछ कर रहे हैं काम। उसमें मुझे मतलब हम वापस आके मेरे को याद है कि मेरा फीडबैक ये था कि ये मुझे बड़ा अजीब लगा पूरा मामला, क्योंकि उसमें मतलब अलग अलग टाइप के थे हम तीनों ही। तो वहां पर ये अनिल पटेल थे जो बहुत ही डिटेल इन्होंने गुजरात के गांव के पूरे सर्वेस किए थे विस्थापितों के, पूरा बहुत ही बारीकी से इन्होंने किया था। और एक ये इनका उस समय शायद चल रहा था मेन की खाता फोड़ करवाना है, क्योंकि अगर खाता फोड़ नहीं होगा तो वो शायद जो जिसके नाम पे जमीन है उसको पांच एकड़ मिलेगा। और खाते आदिवासी इलाके में पूरे ऐसे थे कि दादा के नाम पे खाता है, किसी के नाम पे नहीं है। तो ये उस प्रोसेस में उस समय शायद लगे थे कि ये हर एक जो एडल्ट सन है उसके ऊपर उसका नाम पे जमीन होना चाहिए, नहीं तो वो लैंडलेस गिनाएगा या उसको नहीं मिलेगा। तो वो पूरे उस बहुत डिटेल इन लोगों ने सर्वे किए थे और ये इनका हमसे भी आग्रह था कि आप लोग भी इसको करो। और मेधा का प्रेजेंटेशन मुझे याद है कि उसने बताया था कि मैंने पिछले कुछ महीनों में या साल में, कब कितने दिन से वो जारी थी पता नहीं, उन्होंने बताया कि हमने एक संगठन बना दिया जिसके कि ये अध्यक्ष है, ये कार्यकर्ता समिति है और ये हर गांव के अध्यक्ष हैं, और ऐसे करके उसने पूरा एक स्ट्रक्चर बताया कि ये हमने संगठन पिछले छह महीने में बनाया वहां पर।
तो वापस आके हमारी यही चर्चा हुई थी कि हम तीन साल से यहाँ भटक रहे हैं, साला संगठन नहीं बन रहा, और ये कैसे इन्होंने एक छह महीने में साल में संगठन बना दिया जिसके इतने सारा कुछ है। तो फिर हमारा इस पे बहुत बहस हुई थी, क्योंकि हमारा संगठन में बताया ना कि वो तो शुरू होता था गाँव के पटेल से झगड़े से, और जब तक, और वो बहुत सबसे बड़ा झगड़ा था, क्योंकि आप सरकार से लड़ना आसान है, गाँव में आपको जो पड़ोस में रोज बैठा है उससे झगड़ा करके जीना वो एक अलग मामला था। तो ये फिर इसके बारे में इस पूरी मेथड पे काफी चर्चा हुई कि ये कैसे हो सकता है कि आपने गाँव के मुखिया को ही पकड़ लिया है, क्योंकि वही तो है पूरा स्टेट का एजेंट वहाँ पर, और ये नहीं हो सकता, ये सही नहीं है तरीका संगठन करने का। क्योंकि फिर उसके सामने हमको तो पक्का था कि पटेल जिस मीटिंग में बैठा है कोई आसामी बोलेगा नहीं उस मीटिंग में, मतलब जो वो बोलेगा वही होगा। तो हो सकता है वो कुछ अच्छी बात बोलेगा, लेकिन उसके सामने जो पूरी लोगों को आगे आने की बात है, गाँव के अंदर भी जो सबसे दबा हुआ आदमी है वो आगे आएगा, ये सब बात तो उसमें नहीं होगा। और इसी के चलते जो फर्स्ट रैली शायद हुई थी उसमें तो उस महाराष्ट्र से बहुत बड़ी संख्या में लोग गए थे, है ना। तो ये भी जैसे हमारे यहाँ ये खजान वगैरह को मुझे याद है अंजनवारा का मीटिंग की, उनको भी बहुत ये था कि इतने सारे लोग इनके निकले और अपने यहाँ तो निकलते नहीं है। तो फिर यही बात को, यही रीजन समझ आया था, क्योंकि वहाँ हमने कहा कि ये उन, उनको भी समझ आया, लोगों को भी ये समझ आया कि वहाँ हर गाँव में जो कारभारी बोलते थे वो ही प्रमुख आदमी है संगठन का। तो कारभारी ने बोला तो मतलब निकलेगा ही बीबी बच्चा सारा, उसके बाद कोई टाल ही नहीं सकता पटेल का बात का या पहले से जो मेंबर है उसका बात में। और अपने यहाँ तो हर गाँव में जो लोग संगठन के प्रमुख लोग हैं उनका तो कोई अस्तित्व ही नहीं था आज के पहले गाँव में, मतलब खजान का कोई गाँव में अस्तित्व नहीं था, वो ना पटेल था ना मेंबर था, आसामी था वो, तो उसका कोई से नहीं था वहाँ पर। तो खजान के कहने से जरूरी नहीं है सारा गाँव निकलने वाला है, है ना। लेकिन पटेल अगर हर गाँव का बोलेगा तो निकलेगा। तो हर गाँव में ऐसा था। अट्ठा में जो ये राय सिंह, रूप सिंह, रण सिंह टाइप के जो लोग प्रमुख संगठन के नेता थे, इनका तो गाँव में कोई वजूद नहीं था। मतलब एक एक एकड़ के खेत थे, दो क्विंटल पकता था इनका, कुछ इनका सत्ता में गाँव में नहीं थे ये लोग। तो ये हमको उस समय से ही हमारे को लगा था कि हाँ ये अलग है। लेकिन फिर हमें लगा कि एक इशू आ गया है डैम का, जिस वजह से सभी लोगों का समस्या है, वो पटेल का भी समस्या है और गाँव का भी समस्या है, तो वो उसको इसीलिए वो आ रहे हैं, उनको कोई कॉन्ट्रडिक्शन दिख नहीं रहा इस संगठन के अंदर कि उनके जीवन में कोई कॉन्ट्रडिक्शन आ जाएगा, ऐसा उन्हें नहीं लग रहा है। और मेधा ने उस समय तो नो डैम वाला स्टैंड नहीं था, ये विस्थापन के बारे में ही कर रहे थे, तो वहाँ से हम इसमें जुड़ गए थे। जैसे गाँव जो डूब के गाँव थे उनसे ये बात आने लगी थी धीरे धीरे, मेरे ख्याल से मेरे को याद है नदी किनारे के कार्यकर्ता, उनसे ये बात आई थी कि ये भी मुद्दा अपने संगठन को लेना चाहिए। तो फिर एक पॉइंट पे हमको लगा था कि नहीं ये बहुत बड़ा मुद्दा है, हम इसको लेने लायक संगठन नहीं है, तो ठीक है ये अगर कोई दूसरे लोग कर रहे हैं तो उनके साथ हम जुड़ जाएँगे उसके अंदर। ये मेरे ख्याल से ऐसे बात हुई थी।
जो वो कर रहे हैं और जो हम कर सकते हैं उसके अंदर, वो हम उसको मदद करेंगे। तो हर समय ऐसे था कि कुछ हमारे में से एक दो लोग उसमें चले जाएँगे मीटिंग में, इसमें, उसमें। पैदल पैदल फिर संपर्क शुरू हुआ था। तो आदिवासी इलाके में क्योंकि हमारा अनुभव था तो फिर मैं, मुझे याद है कि वो कुक्षी वाले गाँव में गया था। ये जो डही के वहाँ से ना वो छाछ कुआँ, दबाना, वो बड़े फ़ेमस गाँव थे कि ये सबको मार देते हैं, पीट देते हैं करके। तो वो ककराना से डही आके मैं गया था, वहाँ से फिर वो कोटड़ा और ये कौन कौन सा पैदल चल चल के निसरपुर पहुँच गया था। और शायद बड़वानी में कोई एक मीटिंग तय हुई थी मेरे ख्याल से, सवेरा लॉज, वहाँ पर। वो मेरे ख्याल से फ़र्स्ट मीटिंग बड़वानी में हुई थी। तो जिसके अंदर मेरा काम ये था, हमारे संगठन को ये सौंपा गया था कि आप ये आदिवासी इलाके से हर गाँव से कुछ लोगों को वहाँ पर मोबिलाइज करेंगे। और हमारे यहाँ से भी गए थे लोग उसके अंदर। और उसमें उसमें हम बहुत सारे लोग आए थे। तो ये मेधा ने ये किया था कि बड़वानी के करीब पता नहीं कहाँ से उसने सत्रह, अठारह, बीस संगठन टाइप के मतलब रजिस्टर्ड ठेला संघ, ये संघ, वो संघ, बहुत सारे तरह तरह के इसने ढूंढ के सभी को इकट्ठा कर दिया था। और ये मतलब काशीराम का, काशीना काशीनाथ क्या नाम है? काका। हाँ काशीराम काका टाइप के लोगों से लेके जो है ना वो ठेला संघ और पान विक्रेता संघ टाइप के भी वहाँ पर सारे के सारे इकट्ठा थे। जिससे हमको समझ आया था कि ये मेधा का जो ये संगठनात्मक स्किल है वो बहुत ही स्ट्रांग है मतलब मतलब मोबिलाइज कर लेती है। तो उस तरह से हम नर्मदा में आंदोलन में जुड़ गए। और शुरू में ये सेंस था कि ये नर्मदा आंदोलन जो है वो सभी का आंदोलन है मतलब कुछ ग्रुप्स ने मिलकर बनाया हुआ आंदोलन है। मतलब नर्मदा जैसे तो नवनिर्माण समिति थी यहाँ पर ना, ये टौलाई वालों के। और तो फिर ये नर्मदा आंदोलन बाद में बना ना कि ठीक है, ये जो पूरे देश के ग्रुप्स मिलकर इसको बनाएँगे और करेंगे, चलाएँगे, इसका डिसीज़न होगा जैसे भी। तो इस तरह से हम इसमें नर्मदा आंदोलन में जुड़ गए थे। जो कि मतलब शुरू में हम फिर क्योंकि हमारे वहाँ से मैं ही था, मैं जाता था ज़्यादा। मतलब हमारे लिए ये हुआ था कि हमारे लिए संगठन का एक जो लर्निंग हुआ था वो ये था कि एक दायरा बहुत बढ़ गया था, है ना। ये हमने कभी नहीं सोचते थे कि ये अपने मुद्दे पे किसी एमएलए को लॉबिंग करो, ये करो, वो करो। तो पूरा ये बाहरी आंदोलन को मतलब सपोर्ट इकट्ठा करना, ये इनके साथ रह के हमको काफ़ी हमारे लिए नया चीज़ हुआ और सीखने को मिला कि किस तरह से पूरा बाहरी उसको मोबिलाइज करना है, प्रेस को, तरह तरह के लोगों को, इंदौर के इंटेलेक्चुअल वर्क को। अब हम वहाँ काफ़ी साल से काम कर रहे थे तो जानते थे हम सबको, ऐसा नहीं नहीं जानते थे, रावल जी ये वो इनके घर में रहते थे हम, लेकिन ऐसा नहीं था कि इनसे हम कोई रेगुलर प्रक्रिया चला रहे हो कि देखिए हम ये कर रहे हैं फिर आप हमारा सपोर्ट ग्रुप हैं, इस टाइप का नहीं था। वो हर समय हमको सभी लोग कहते थे कि तुम जब पिट जाते हो तब यहाँ आ जाते हो साले, और कुछ पहले से बताते नहीं हो करना क्या है, लेकिन करते थे वो, मतलब क्योंकि उनको था कि अच्छा काम कर रहे हैं तो करते थे। लेकिन उसको हमने कभी ऐसे नहीं देखा कि वो इंदौर का सपोर्ट ग्रुप, भोपाल का सपोर्ट ग्रुप, ये ग्रुप वो। तो वो दिल्ली में भी बहुत बार ऐसे जब कुछ फंस जाता था मामला तो किसी एनजीओ को पकड़ते थे, तो उनको गाली भी देते थे हम कि तुम यहाँ बैठ के साला जो है इतना फाइव स्टार culture में जो है बड़ा क्रांतिकारी बातें करते रहते हो, है ना। लेकिन जब कुछ लेना होता था सपोर्ट तो उन्हीं के वहाँ जाते थे कि ठीक है अभी इससे ये करो वो करो, किसी सेक्रेटरी से अपॉइंटमेंट लो, ये करो। लेकिन ये हमारे दिमाग में क्लियर था कि नहीं ये सेकेंडरी लोग हैं, है ना, ये प्राइमरी लोग नहीं है, और इनका मतलब फर्ज बनता है अगर आप अपने आप को प्रोग्रेसिव कहना चाहते हो तो आपका तो ड्यूटी है कि आप करो सपोर्ट, कहने की जरूरत क्यों है तुमको, भाई तुम खुद करो ना, तुमको नहीं समझ आता कि ये साला मुसीबत में है तो चलो इनको मदद करना है। तो ऐसा हमारा रिलेशनशिप इनके साथ मतलब ऐसा था ही नहीं कि तुम कुछ महान हो और हम वो करें, ठीक है। लेकिन ये तो इसलिए उसका नुकसान ये था कि हमारा कुछ उस तरह का मतलब फैला, वैचारिक उससे नहीं फैला और ना कुछ बड़ा कोहेसिव कुछ बना। तो वो नर्मदा आंदोलन के साथ एक अच्छा एक्सपोजर हम सबको मिला कि काफी व्यापक लड़ाई बनी, है ना, पूरा मध्यम वर्ग के अंदर। दूसरा क्या था कि एक मुद्दा भी पर्यावरण का एक मुद्दा थोड़ा सॉफ्ट मुद्दा है, तो पर्यावरण का एंगल जब आ गया तो मध्यम वर्ग भी थोड़ा पर्यावरण के बारे में खुश हो जाता है ना। और एक था कि हाँ ये बिजली बन रही है और चलो लोगों को डुबा के कैसे हो सकता है ये कि हम इतने ऐश से रह रहे हैं यहाँ ऐसी चला रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो एक चोट होती है ना। जबकि ये लूट का मामला ऐसा है कि वो कोई मध्यम वर्गीय सुनना नहीं चाहता। जब आप बताते हो कि देखो लूट रहा है अपने जैसा आदमी जो है वहाँ पर साला आदिवासियों को रेप कर रहा है, मार रहा है, मतलब वो सभ्य नहीं है ये सारी बातें करना। और तो इसलिए भी इस मुद्दे को कभी भी वो मध्यम वर्गीय वो नहीं मिलता था, मतलब वो अच्छा मुद्दा, साफ सुथरा मुद्दा नहीं था। तो जब तक डैम का शुरू में मतलब पर्यावरण का मुद्दा था तो फिर लोग खुश थे, जैसे जैसे वो मुद्दा थोड़ा गड़बड़ होने लगा उनके दिमाग के हिसाब से तो फिर वो भी उनको अच्छा नहीं लगने लगा लोगों को कि नहीं ये अब ज़्यादा ही खींच लिया इन्होंने इस पूरे मामले को जरा। तो ये था नर्मदा का साथ हमारा शुरू का। तो चर्चाएँ हमारा मतलब इसको लेके भी जैसे मैं बताया हमारा कॉन्टेक्स्ट यही था कि डैम की लड़ाई, जैसे फॉरेस्ट का मैं बताया तो डैम एक इशू है, है ना, डैम बंद करना हमारा अंतिम रोल नहीं है, डैम एक इशू है, उसके माध्यम से क्या हम समाज में व्यवस्था परिवर्तन की चेतना ला सकते हैं, अगर ला सकते हैं तो वो हमारा काम है लाना, हमारा काम नहीं है कि डैम रुकना या नहीं रुकना। मतलब ठीक है लोगों को जो उससे मिलना है, तो इसीलिए हमारा बहुत ज़्यादा नहीं था कि भाई रुकना ही है, है ना? क्योंकि आपको ये समझ आना पड़ेगा कि ये जो पूरा आप जिस सिस्टम से लड़ रहे हो ना तो वो सिस्टम आपके कहने से नहीं बदल जाने वाला है। ये तो हमारे क्लियर सभी का समझ थी। तो फॉरेस्ट की लड़ाई में भी हमको पता था कि हाँ जब आप बहुत पुश करोगे उनको ना, फिर वो सारी सेंसिटिविटी भूल जाएँगे, वो पीटेंगे तुमको, कुछ नहीं करेंगे वो और। और हो सकता है भगा देंगे जंगल से वहाँ से निकाल के, पुलिस लगा के, मिलिट्री लगा के। लेकिन आपका काम है सिस्टम को उसके लिमिट्स तक पुश करना, ये ही काम है, पॉलिटिकल काम है। और उसको लोगों को रियलाइज करने दो, देखो ये है इनकी वेलफेयर स्टेट की लिमिट, इसके बाद चू चू करोगे गोली मारेगा थोड़ा, है ना। तो उस लिमिट तक स्ट्रेच करना, और जिससे कि फिर वो सिस्टम को का चरित्र लोगों के सामने खुल के आता है। तो डैम एक और बड़ा इशू था जिसके अंदर बहुत सारे मुद्दे खुल के आते हैं सामने, है ना। आपके सिस्टम को एक्सपोज करते हैं कि देखो तुम्हारे व्यवस्था में क्या हो रहा है, किस तरह से हो रहा है। तो वो हमारे लिए मेन कंसर्न था कि कैसे इसकी चेतना लोगों के अंदर बढ़े और ये एक और बात बने लोगों की समझ बनाने में कि देखो ये व्यवस्था गरीबों के लिए हितकारी नहीं है, कुछ और तरीके हो सकते हैं करने के। तो मेनली डैम के जो वैचारिक था वो तो हमारा यही समझ थी इसके बारे में। तो इसीलिए हमारा बहुत हंगअप नहीं थे कि विस्थापन नहीं लेना है। आप मतलब आपने तय कर दिया कि डैम नहीं बनना है और बस नहीं बनना है, तो ठीक है, ये इसका क्या मतलब है? मतलब वो एक हमको लगता है कि एक इंडिविजुअल का मामला है, वो इंडिविजुअलिज्म वाला मामला है। मतलब क्यों मुझे हो सकता है बुरा लगता है, लेकिन अब अगर सारे लोग कह रहे हैं, जैसे शुरू में लोग कह रहे हैं कि भाई हमको ये करना है, तो अब करना है तो करना है। उनकी जो समझ है, राजनीतिक समझ है और जो उनकी सामाजिक आर्थिक स्थिति है, उसके हिसाब से वो निर्णय लेंगे। तो आज नहीं तो कल लेंगे कि डैम को तोड़ देना है। तो ये लड़ाई अगर आप ये समझते हो कि सिस्टम की लड़ाई है, मतलब बहुत लॉन्ग टर्म वो होती है ना, तो जरूरी नहीं है जीत और हार आपकी इस बात से तय होगी कि मेरे को जंगल का पट्टा मिला कि नहीं मिला। हम तो पंद्रह साल थे वहां, तो पंद्रह साल तक पट्टा नहीं मिला। उनके दिमाग में भी फिट हो गया था कि नहीं, ये एकता बनी रहना इंपॉर्टेंट है, पट्टा मिलना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो मिलेगा नहीं मिलेगा, हम कर रहे हैं खेती, हमारा हक हम एस्टेब्लिश कर रहे हैं। उस समय में अपना हक जंगल पे एस्टेब्लिश किया वहां पर झाबुआ में, कुछ गांव में, है ना, उन्होंने रोका और न केवल नाकेदारों को रोका काटने से, अपने लोगों को रोका। ये था कि हम जो चीजें कह रहे हैं हम उसको एस्टेब्लिश करेंगे। हमने तय किया ना जंगल रोकना है, हम रोकेंगे। तो ऐसे सिस्टम्स लगातार बनाना जिसमें हम सेल्फ गवर्न्ड होंगे, हमारा डिसिप्लिन बढ़ेगा, हमारा हक कायम होगा। तो जंगल में कुछ हद तक संभव भी था, अभी डैम जैसे चीज में संभव ही नहीं है क्योंकि अब एक एलियन जगह में स्ट्रक्चर बन रहा है जिसको आप कुछ नहीं कर सकते हो, तो घुस गया आपके गांव में।
तो ये डैम के बारे में हमारा वही विचार था मतलब डैम एक तरह से एक इशू आ गया था। तो मतलब ये हमारे दिमाग में बहुत क्लियर था कि इशू जो है वो स्टार्टिंग पॉइंट है। हमारी लड़ाई लंबी लड़ाई है, उसमें हमारे विचार बदलेंगे क्या? हम अकेले अकेले आगे जाना चाहते हैं या सब मिल के जाना चाहते हैं? हम जब आगे बढ़ेंगे तो हमारे भाई का शोषण तो नहीं हो रहा, है ना? या हमारे यहाँ महिलाओं का शोषण तो नहीं हो रहा। ये सारे बातें इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट थी पूरी। लेकिन फिर ये पूरा एक इशू बेस्ड मूवमेंट ही निकल गया पूरा का पूरा, जो जिसने सवाल नहीं खड़े करे। जैसे फ़र्स्ट सवाल बड़वानी में जो था, हमारे दिमाग में था कि जब हम यहाँ आए तो हम पहली बार इस इलाके में आए थे। तो हमारे लिए तो था कि ये तुरंत हमारे नज़र में ये था कि ये तो सब बड़े किसान हैं। मतलब आ, आ, काफ़ी सारे तो बड़े किसान ही हैं है ना और कुछ मध्यम किसान हैं लेकिन सामाजिक हायरार्की में तो ये तो आदिवासियों को नीचा मानने वाले लोग हैं। हरिजनों को दलितों को नीचा मानने वाले लोग हैं। और फिर जब हम यहाँ घूमे तो हमें समझ आया कि यहाँ काफ़ी सारे मजदूरी के मुद्दे जात पात का मुद्दा हर जगह जो होता है है ना, इनके महिलाओं के साथ यौन शोषण का मुद्दा, बहुत सारे मुद्दे हैं यहाँ पर। तो और हमारी अपेक्षा थी शुरू में कि यही मुद्दे लिए जाएँगे, क्योंकि हम उस तरह से जैसे मेधा को भी हम वैसे कोई वैचारिक उसके साथ कभी हमारा बात नहीं हुआ ना, कि क्या सोचते हो समाज के बारे में, क्या से सोचते हो, इस तरह का कभी बात वैसे हमारा नहीं हुआ, वो शायद होना चाहिए था शुरू में, जो उनके लिए भी अच्छा, दोनों आंदोलन के लिए अच्छा होता, लेकिन वो कभी हमारी बात नहीं हुई उस तरीके की। तो बस वो उसमें इशू में चला गया पूरा मामला। लेकिन शुरू में हमें याद है कि वो हमारे लिए तो यही हमारी नज़र थी कि चलो इसके माध्यम से ये मुद्दा कैसे पक सकता है है ना? मजदूरी वर्सेस बॉन्डेड लेबर का मुद्दा कभी पक सकता है कि नहीं पक सकता है? किसानी के मुद्दे इसके अंदर आ सकते हैं कि नहीं आ सकते इन पूरे मामले के अंदर? लेकिन वो धीरे धीरे मतलब समझ आया कि वो नर्मदा आंदोलन के स्कोप में नहीं है और वो उसको बहुत ज़्यादा निकालना भी नहीं चाहते, क्योंकि वही मैं जैसे कहा कि जब कारभारी से आपका पूरा चल रहा है, जो भी थे मतलब बहुत वेल मीनिंग भी थे उस समय, ऐसा नहीं मैं कहना चाहिए कि वो उस समय पूरा उनके दिमाग में स्कीम फिट था, लेकिन वो पूरे राजनीतिक लोग थे और किसी भी पॉलिटिकल व्यक्ति को समझ आएगा कि वो भी, उनको भी पता था कि मैं कांग्रेस का मेरा कमिटमेंट है, तो पूरे कैलकुलेशन सभी के होंगे ही, लेकिन यही था कि हमारी लड़ाई क्या इनको ट्रांसेंड कर सकती है तुम्हारे पार्टियों को, है ना, और तुम्हारे आपसी झगड़ों को, ये मजदूर किसान ये वो सारा कुछ। लेकिन हमें लगता था कि ये नहीं है, ठीक चीज़ नहीं है ये, मतलब उसमें तो हमारे बीच भी मतलब ऐसे चर्चा था कि एक तरफ ये भी समझ आता था कि अब ये इशू इतना बड़ा है कि अगर आप ये लेके बैठोगे तो वो नहीं सॉल्व होने वाला, लेकिन फिर हमारे मन में तो वैचारिक रूप से स्पष्ट था कि नहीं, ये लड़ाई अगर नहीं होती तो ये भी यूजलेस है, बंद भी हो जाए डैम और साला अगर जो उच्च सवर्ण है उनका रिश्ता आदिवासियों से वही रहे तो बंद होके भी क्या कर लोगे तुम, क्यों बंद करना है? तो इसलिए हमारे दिमाग में ऐसा था कि हमें खास कोई इंटरेस्ट नहीं था ये सवर्ण किसानों को बचाने में, क्योंकि हाँ, उसकी जब हिस्ट्रीज आप ढूंढोगे कि कैसे इन्होंने ज़मीनें इतनी बड़ी बनाई तो आपको समझ आएगा कि आदिवासियों के शोषण से बनाई, तो डूबो है ना, और डूबे, ऐसा हमारे दिमाग में था। तो बहुत ज़्यादा हमारा इनके प्रति संवेदना नहीं थी। हमारा मामला था कि क्योंकि आदिवासी इसमें डूब रहे हैं और दलित डूब रहे हैं तो हमारा इसमें इंटरेस्ट है और उनके लिए क्या हो सकता है। तो अगर दलितों को ज़मीन मिल रही है किसी भी कारण से जो आज लैंडलेस थे, तो अच्छी बात है वो, है ना। वो उनका क्यों वो डैम रोकने में इंटरेस्टेड होगा? मतलब डैम रोक के वापस उसी साला एक पेटर्नलिस्टिक स्ट्रक्चर में, मेल शॉविनिस्ट स्ट्रक्चर में समाज में पिसता रहे और ज़्यादा उन लोगों के बीच में उसको मिल रही है, उसको स्ट्रेंथ मिल रही है, तो अच्छा भी हो सकता है उसकी नज़र से। और अगर उसकी नज़र से अच्छा है तो हम कौन होते हैं कहने वाले कि ये गलत रास्ता है। तो ऐसे बहुत सारे द्वंद्व थे हमारे दिमाग में, लेकिन वो ग्रेजुअली हमको समझ आया कि ये यहाँ रिजॉल्व नहीं होने वाले। पता नहीं कैसे तुम लोग उसको देखते हो, लेकिन हर समय जो अफेक्टेड वाला मामला था, अफेक्टेड का क्या मतलब है? डैम अफेक्टेड, फॉरेस्ट अफेक्टेड, हर सिस्टम अफेक्टेड लोग हैं पूरे। फिर ये बाद में ये इशू भी शायद लिया, पट्टे का इशू लिया, फॉरेस्ट का इशू भी उठा दिया उसके अंदर आंदोलन में। लेकिन निमाड़ में तो ये इशू कभी भी नहीं बन पाया कि आदिवासियों का क्या हो रहा है शोषण बड़े किसानों के हाथ में या दलितों के साथ कैसा व्यवहार हो रहा है, वो तो नहीं बन पाया। तो इसलिए ये हमको समझ आ गया था कि ये एक है, ठीक है, एक इशू इंपॉर्टेंट है क्योंकि भाई पूरे गांव डूब रहे हैं। दूसरा हमें ये समझ आया, इसका स्ट्रेंथ जो समझ आया वो ये था कि ये मुद्दा एक राष्ट्रीय मुद्दा बन सका। एक मतलब पहली बार देश में, दुनिया में शायद, या देश में तो निश्चित ही ये डिबेट खड़ा हुआ कि ये जो जिन चीजों को हम बहुत ही प्रस्थापित समझते थे कि हाँ ये तो अच्छे ही हैं, वो टूटा है ना, वो टूटने लग गया। तो वो एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ थी, क्योंकि वो हमें लगता था कि हाँ कोई भी जो व्यवस्था का विचार है जो लोगों के दिमाग में ठसा हुआ है, उसको कोई भी चीज जो तोड़ती है वो अच्छी है, है ना। तो ये इसकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ नर्मदा की आंदोलन की ये थी कि वो उसने लोगों को ये जो तोड़ा, उनके दिमाग में जो मतलब विचार बसे हुए थे वो तोड़ा। वो इसकी सबसे बड़ी ताकत है कि जो ये पूरा नया विकास नीति, विकास चाहिए विनाश नहीं जो बात थी ना, तो वो इसकी एक सबसे बड़ी स्ट्रेंथ थी कि ये इस पूरे मॉडल को क्वेश्चन करना और ये करना वो करना।
कमिंग बैक तो ये सारे जो द्वंद थे एट द सेम टाइम ये एक विकास की व्यवस्था को चैलेंज करना ये भी एक पॉजिटिव था। तो ये सब चलते चलते KMCS का नर्मदा मुद्दे पे किस तरह से आगे बढ़ते गए, कैसे रिजॉल्व होता गया, कैसे, क्योंकि काफी जुड़ाव तो रहा ही, तो वो कैसे होता गया आगे बताओगे? जंगल के मुद्दे पे सामने आमने गांव था, तुम्हारे क्षेत्र के भी गांव डूब में तो थे ही, लोग लड़ना तो चाहते भी थे, तो वो कैसे इवॉल्व होके कैसे आगे बढ़ते गए?
अब मुझे बहुत बारीकी में पूरा प्रोसेस नहीं याद है, वो ज़रूर होती ही थी चर्चाएं, लेकिन अभी ये तय हो गया कि हाँ लोग अगर हमारे क्षेत्र के डूब रहे हैं, उनकी डिमांड है कि वो करे, इसके लिए कुछ होना चाहिए। तो हमारे सामने दो है कि या तो हम कहें कि भाई ठीक है हम खेडूत मजदूर की तरफ से कुछ नहीं कर रहे हैं ना हम कर सकते हैं, आप नर्मदा आंदोलन कर रहे हैं उनके साथ चले जाओ, ठीक है। लोगों का भी काफी था कि नहीं संगठन तो हमारा पहले से है और करना चाहिए, क्योंकि उन्हें उनके लिए नॉन डूब के गांव का सपोर्ट भी इंपॉर्टेंट था बहुत, है ना। उनका जुड़ाव बड़वानी और महाराष्ट्र से था, रिश्तेदारी वगैरह, लेकिन उनके लिए अपना संगठन का होना इंपॉर्टेंट था बहुत ज्यादा। तो वो वजह से संगठन उसमें घुस गया। और कहीं भी एक फाइट हो रही है, देखो बेसिकली क्या है, हम सबका मामला ऐसे है, आज भी ऐसे है कि भाई ठीक है वैचारिक बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकता है ना, आप क्या कर रहे हो मैं क्या कर रहा हूँ, मेधा पाटकर कैसी है, वो फलाना कैसा है, लेकिन वो फाइट दे रहा है ना तो ठीक है उसके साथ रहना है हमको, है ना, ये मामला है। ऐसा मामला हमारा नहीं है, था भी नहीं उस समय कि क्योंकि ये गड़बड़ है तो फिर इसके साथ नहीं देना। इसलिए आर्च वाहिनी मतलब आर्च वाहिनी वाहिनी एक पूरे सामाजिक आंदोलन से निकला हुआ ग्रुप था, है ना, जिसका कि एक वैचारिक बहुत स्ट्रांग पक्ष था। वही लोग थे जो हमारे समविचारी थे, उनको हम पहले से जानते थे, वाहिनी के लोगों को, अनिल वगैरह को, उनसे हमारा पहले से संपर्क था, क्योंकि नेचुरल हमारे वही दोस्त थे ना, कौन हमारी सुनता था वहां पर, सारे लोग आदिवासियों के खिलाफ थे, तो वही लोग थे जो ये विचार को समझते थे और उससे सहमत थे, तो हमारे दोस्त ही थे उनसे। अच्छा, तो ऐसा नहीं था। अब उसके बाद उनसे अगर आपके इस पॉइंट पे मतभेद हैं तो फिर आप उनके साथ ही रिश्ता तोड़ दोगे, ये हमारा कभी भी नहीं था, है ना, और ना हमें वो ठीक लगता है। भाई वो स्टेट को या किसी को भी फाइट दे रहा है, कुछ कर रहा है ना, लोगों को लेके कर रहा है, मतलब ऐसा नहीं कि एक एनजीओ मॉडल में कुछ कर रहा है, लोगों की एक फाइट है जिसको वो आगे बढ़ा रहा है। तो इसलिए हमें उनका भी, हमारा कभी ऐसा नहीं था कि वो घटिया लोग हैं, है ना, क्योंकि वो लोगों को विस्थापन करा रहे, बिल्कुल कभी नहीं था। क्योंकि विस्थापन के लड़ाई को उन्होंने ये आज की तरह से एडवोकेसी और लॉबिंग केवल नहीं किया, लोगों को लेके लड़ाई किया ना, लोगों के साथ किया, संगठित किया, उनको काफी उनका भी प्रॉब्लम हुआ, ये सब हुआ के हुआ।
ठीक है, उस समय उनका भी लिमिटेशन होगा, वो चार लोग थे, वो गुजरात के अंदर थे, नहीं सोच पाए उस समय कि भाई हाँ डैम बंद कर देना है या क्या करना है, या उस समय उनके ग्रुप की जो थी, जैसे हम खुद थे तो हमने भी ये सोचा ना, हम तो नहीं डैम रोकने की लड़ाई लड़ सकते पूरे देश में, अपने बस का नहीं है। तो ठीक है, अगर ये कर रहे हैं कोई और तो करेंगे, उसके साथ में करेंगे। तो उस तरह का हमारा नहीं था उसमें कि इसके साथ नहीं, उसके साथ नहीं। मैं क्या तुमने प्रश्न पूछा था?
कैसे इन्वॉल्व होते गए नर्मदा?
हाँ, तो इसलिए नर्मदा के कार्यक्रमों में इन्वॉल्व होना नेचुरल था कि भाई कोई भी है जो इस मुद्दे को उठा रहा है तो अपना तो है ही कि करना ही है और क्यों नहीं करना है। मतलब और प्लस था ही कि अपने क्षेत्र के, मतलब फर्स्ट तो यही था कि अपने क्षेत्र के गांव थे जो उसमें आने वाले थे डूब में, तो उनके साथ घुस गए। और फिर <clears throat> क्योंकि शुरू में और कोई संगठन था नहीं तो KMCS का शायद वैल्यू भी ज्यादा था, है ना। और हमारा मेधा के साथ में, क्योंकि मैं तो काफी सारा गया था वहां पर शुरू में, तो उसके साथ हमारा एक दोस्ती बन गई थी, है ना। मतलब ना हम इस टाइप के हैं कि वो आप उसको देखोगे किसी को एक लीडर की तरह से, वैसे तो अपना था ही नहीं। तो फिर एक आ, मतलब एज इक्वल्स आप किसी के साथ दोस्ती हो जाता है तो दोस्ती हो गया, तो ठीक है, उस उनके साथ हम लगे उसके अंदर पूरे उसमें। तो पूरा बाद में जब जैसे जयश्री आई तो जयश्री ने भी पूरा ये निमाड़ का महिलाओं के साथ, शायद वो पहली ही थी जो वहां पर जाके मीटिंगें करी, ये किया वो किया, और पूरे इलाके में घूमे फिरे, तो सभी करे उसके अंदर। फिर ऐसे हुआ कि दूसरा फिर ये धीरे धीरे हमको समझ आया कि इसमें जैसे हर समय मेधा का और डैम का एक टाइम का बड़ा कंपल्जन पूरा समय में रहा या बताया गया, मतलब हमको लगा कि वो क्रिएटेड होता है, लेकिन हम भी उसमें मतलब उसमें आ गए हम उस पूरे मामले में कि हर समय एक डेडलाइन है जो आपने नहीं तय किया है, उसने तय किया है। आज एनवीडीए का मीटिंग होने वाला है एक हफ्ते, तो अब आपको रैली निकालना पड़ेगा, फिर वो होने वाला है, तो उनका तो हर रोज कोई मीटिंग नर्मदा का हो ही रहा है पूरे देश में, या गुजरात में, या महाराष्ट्र में, या एमपी में, या देश में, केंद्र में। तो हर समय ये डेडलाइन वाला मामला हो गया। तो दो साल जो है हम लगा, ये मुझे याद है कि जैसे दो साल हमारा ऐसे निकला कि हम KMCS का कोई कार्यक्रम ही इक्का दुक्का हो गया, पूरा टाइम डैम के ही कार्यक्रमों में हम उलझे हुए थे। लेकिन फिर ये हुआ बाद में कि ये क्या चल रहा है कि पूरा टाइम अपन इसी में लगे हुए हैं और अपन जो सोच रहे थे वो तो पूरा भूल ही गए हम कि हम क्या कर, कर रहे थे और क्या नहीं कर सोच कर रहे थे। तो फिर थोड़े से रुक गए थे। लेकिन फिर इसका कहीं ना कहीं खड़ा ही हो जाता था ना झगड़ा, जैसे अंजनवारा का फिर मामला पैदा हो गया, तो ऐसे मामले में सब कूद जाते थे। जैसे राहुल है, उसको विशेष रुचि थी, कहीं भी कुछ पंगा हो रहा है तो उसके अंदर घुसना ही है उसको। तो ऐसे करके उसमें इन्वॉल्वमेंट इस समय इस तरह से बढ़ गया। लेकिन हम नर्मदा आंदोलन में हमने ज़बरदस्ती करके अपना डिसाइसिवनेस नहीं दिखाया वहाँ। ऐसा मुझे लग रहा है कि कि शायद अगर वैसा हमारा ग्रुप होता जो और स्ट्रांग होता और मतलब you put your foot down कि नहीं ऐसे ही वैसे ही तो और ज़्यादा हम उसमें इन्वॉल्व हो जाते तो शायद आ, हमारे लिए भी वो ठीक रहता। वो हम नहीं हुए। तो फिर ग्रेजुअली ऐसे हुआ कि जो डिसीजंस इनके मतलब हम ऐसे तो नहीं थे कि हर समय उनके उसी काम में है। तो फिर शुरू में क्योंकि और लोग ही नहीं थे, हम ही थे तो फिर जो भी मीटिंग होती थी हम में से कोई जाता ही था और वो पूरा डिसीज़न मेकिंग में हमारे में से कोई ना कोई रहता ही था, है ना। लेकिन ज़्यादा क्योंकि यही सोच रही थी, मेधा ही सोचती थी और भी लोगों से इसका जो संपर्क था बाहर के, है ना, उन लोगों के साथ इसका वैचारिक प्रक्रिया ज़्यादा चलती थी। तो फिर ग्रेजुअली ऐसे हुआ कि वो जो डिसीजंस होते थे हम भी बाय एंड लार्ज मतलब उनको फॉलो करते थे, कोई उसमें हमें दिक्कत नहीं थी कि इन्होंने क्यों डिसीज़न लिया, ऐसा हमारा कुछ नहीं था। लेकिन ठीक है, ये सोच रहे तो मतलब वो मेन ग्रुप एक बनता गया ना, फिर जैसे श्रीपाद आ गया, फिर और लोग भी जुड़े धीरे धीरे, पता नहीं वो किस सीक्वेंस में आए सब। आलोक मुझे याद है कि पहले हमारे वहाँ आया था स्माइल प्रोग्राम में, फिर वहाँ से जो है इसका बहुत सारा क्रिटिसिज्म था, मतलब हमारा ये हर समय चलता था डायलॉग ग्रुप के अंदर कि ये कैसा संगठन है और हम कैसे हैं, क्या अंतर है इनके अंदर। तो फिर धीरे धीरे मतलब एक नर्मदा ग्रुप एक अलग डेवलप हो गया ना। तो फिर और जो भी था KMCS काफी इस मामले में मुखर भी था, वो तुम्हें ज्यादा पता होगा कि किस तरह से तुम लोग KMCS को देखते थे। लेकिन ये हमें सेंस, जैसे फिर फेरकुआ तक तो पूरे ही बहुत सारे हम सब भिड़े हुए थे उसके अंदर, उसमें भी थे। और अंजनवारा का जो कांड हुआ उसके अंदर मतलब बाय डिफॉल्ट सारे फंस गए। मेरे को याद है वो हमारा तो कुछ केंद्रीय मीटिंग चल रहा था वो दो तीन दिन वाला जो वाकनेर में चल रहा था, तो वहां से जब निकले, खत्म हुआ मीटिंग, तो सब अलग अलग जा रहे थे, इधर कोई जा रहा है उधर कोई जा रहा है। तो वहां खबर मिली, किसी बंदे ने बताया कि अंजनवारा में नाकेदार को मार दिया किसी ने, है ना, <laughs> या पुलिस वाले को गोली मार दिया या पटवारी को, क्या जाने कुछ खबर मिला। तो हमको लगा कि कुछ हो गया मामला पंगा, तो वो खबर मिली। तो फिर ये जयश्री और राहुल तो वहां गए अंजनवारा, है ना, फिर खबर निकाला और पता लगा। फिर हम लोग कहीं से घूम घाम के वो करने गए, इंदौर गए कि कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहिए इसके बारे में लोगों को लेके, फिर वहां पकड़ा गए जाके। तो वो मतलब इनवेरिएबली हम फंस जाते थे उसके अंदर। तो हमको हर समय यही लगता था कि साला फंस जाते हैं हम KMCS, है ना, <laughs> कुछ भी होता रहता है वहां पर, क्योंकि ये बड़वानी का एक ये था ना, क्योंकि ये सारे जाट राजपूत ये वो है, तो सरकार इनसे अलग तरह से ट्रीट करती थी, और आदिवासी को तो कचड़ा मानते, तो पूरा फुल फोर्स में आके साला कुछ ना कुछ ड्रामा करके चले जाते थे। अच्छा, लोग भी बड़े जोश में थे, वो जुलवानिया के यात्रा में जो है ना, वो धारिये दिखा दिखा के साला फोटो खिंचवा रहे थे, पूरे वीडियो उन्होंने खिंचवाया कि हम ये करेंगे, किसी ने खाट उठा दिया, वो सिल्वी ने जाके किसी का ये करा होगा।
<laughs> तो एक बार जो है वो एक हुआ था जब बाबा यहाँ थे, जब वो कार्यालय बंद करने का मामला हुआ था ना तो बाबा को भी पीट दिया था वो हर्ष मंदर जब था, उनको भी काफी छीना झपटी हो गया था ना उनके साथ में बड़वानी में। तो उस समय वहां भी एक प्रोग्राम हुआ था, तो उसमें भी पिट गए थे सारे, घोड़े दौड़ा दिए, तो वो एक बड़ा फेमस था, घोड़े दौड़ा दिए करके, तो उसमें फंस गए थे सारे के सारे। तो नर्मदा के प्रोग्राम्स में अल्टीमेटली हम फंस जाते थे सारे लोग। और मतलब रैली वैली होना तो ठीक है, लेकिन फिर ये सब पचड़े में हो गए। फिर वो अंजनवाड़ा कांड तो बहुत लंबा चौड़ा चलता रहा। तो ऐसे धीरे धीरे उसमें इन्वॉल्व तो मतलब मतलब बहुत, वही मैं बोल रहा हूँ कि ऐसा कोई हमारा बड़ा ऐसा अब इन्वॉल्व होना है अब नहीं होना है, ऐसे नहीं होता था। मतलब एक प्रक्रिया में घुस जाते तो घुस गए तो अब फुल घुस गए उसके अंदर, फिर सोचते भी नहीं थे ना कि ये नहीं वो, मतलब अभी ठीक है लड़ रहे तो लड़ रहे भाई, हो रहा है तो अच्छा ही लगता था कि हाँ चलो कुछ ना कुछ हो रहा है मामला। मतलब ऐसे होता है ना कि जब कुछ पिट पिटा जाते तो आपको लगता है हाँ कुछ हो रहा है, जब कुछ नहीं हो रहा तो लगता है अब कुछ नहीं हो रहा, अब क्या कुछ ना कुछ खड़ा करना चाहिए पंगा, इस टाइप का भी था। तो तेरा फिर बाद में जैसे लोगों का मामला था कि जब ये लोगों का प्रश्न ये था कि डैम रुकेगा कि नहीं रुकेगा, ठीक है, और क्या होगा नहीं रुकेगा तो, तो हमें ये शुरू में काफी विश्वास था, जो हमारा सोच था, हमें लगा कि ये भी यही सोच है होगा आखिरी में कि भाई लोगों की लड़ाई है, तो अगर लोगों दिख रहा है कि डैम नहीं रुक रहा तो ऑब्वियसली संगठन जो है नर्मदा आंदोलन जो है वो लोगों के जमीनों के लिए लड़ेगा, है ना। ये हमारे दिमाग में था शुरू में। तो लोग जब भी कहते थे कि क्या होगा तो हम कहते थे क्या होगा, कुछ नहीं होगा, अगर दिखेगा कि भाई ठीक है अभी नहीं रुक रहा तो संगठन को तो जो है बोलेंगे तो वो लड़ेगा जमीन के लिए, क्योंकि आखिरी में क्यों लड़ रहा है कि लोगों का कुछ हित होना चाहिए उसके अंदर, लोगों का हक मिलना चाहिए। तो ये हमको धीरे धीरे समझ आया कि ये नहीं होने वाला कभी, और ये आंदोलन का अपना एक लाइन है जिसके लाइन को ही वो पुश करने वाले हैं। ये हमें काफी सारे मीटिंगों में नर्मदा के सेंस आया इस बात का कि जो लाइन तय की गई है वो लाइन लोग नहीं तय कर रहे हैं, है ना। तो वो जब नर्मदा के जो मतलब जो ग्रुप है उसने जो तय किया है वो ही होने वाला है। तो लगातार ये उदाहरण हमारे सामने आए जहां महाराष्ट्र के भी कार्यकर्ता जब पर्सनली हमारे साथ डायलॉग होता था तो वो ये बात को कहते थे कि हाँ लोग तो कह रहे हैं कि जाना चाहिए, हमें भी लग रहा है कि अभी जमीन मिलना चाहिए हमको, है ना। लेकिन जब वो मीटिंग में पहुंचते थे, हम तो इंस्टिगेट करते थे हर एक को कि तो बोलते क्यों नहीं हो, मतलब कौन है, कोई हवा थोड़ी है मेधा पाट या, या कोई भी कार्यकर्ता, बोलो ना वहां पर अपनी बात, तुम भी उसके हिस्सा हो, तुम लड़ रहे हो, तुम मर रहे हो, तो बोलो ना वहां पर केंद्रीय समिति में। लेकिन नहीं बोल पाते थे लोग, ये हमको सेंस आता था। और जब भी बोलते थे तो फिर उनको मतलब अल्टीमेटली वही मैं बोला ना, वो इतने सारे लॉजिक के सामने वो तो बोल नहीं पाता है, तो काफी लंबा मीटिंग के बाद समझ जाना पड़ता था कि नहीं, ये हम जो सोच रहे हैं वो ठीक नहीं है और ये सही है, तो इस लाइन में हमको चलना है। तो ये हमको मतलब ये हमें बिल्कुल भी नहीं पचता था। और हम, और हमें ऐसा भी नहीं था कि हम किसी से इसके बारे में बोलेंगे भी नहीं, तो हम क्रिटिकल भी थे ही, दोस्तों को भी करते ही होंगे बात इसके बारे में कि ये ऐसे होता है वैसे होता है, तुम लोगों के बारे में भी करते होंगे शायद, है ना, कि जो भी मतलब अभी मेरे को ऐसे कोई तो किसी का पर्सनल तो वो नहीं था, लेकिन एक ग्रुप जो था हर समय हमको लगता था कि अब ये जो है ये डिसीजन मेकिंग में हावी है। दूसरा हमको ये एहसास समझ आया कि तो इस वजह से KMCS के बारे में भी जो इमेज बनी होगी, है ना, कि ये लोग हैं जो कुछ भी किसी को बता देंगे, कुछ कर देंगे, ये हर समय एंटी है नर्मदा के, तो इन एक डिस्टेंस मेंटेन करना KMCS से हमें बहुत क्लियर समझ आया कि वो आ, है। और हमें उसमें कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि हमें लगता था कि हाँ ठीक है, हमारा, हम तो नहीं सहमत हैं इनके ना तरीकों से और ना ही इनके बात से, तो वो डिस्टेंस था। और वो डिस्टेंस का हमको सेंस हुआ कि KMCS को वो नहीं शामिल करना है कोर ग्रुप के डिसीजंस के अंदर, क्योंकि उनको पता है कि ये जो डिसीजन वो लेना चाहते हैं उसके साथ नहीं चलने वाले हैं लोग। लेकिन ठीक है, KMCS है तो जाना है। और मुझे लगता है कि पता नहीं कहीं ना कहीं ऐसे मुझे लगता है कि उस वजह से झाबुआ के लोगों को छोड़ दिया गया NBA द्वारा, है ना, कि ठीक है ये KMCS के साथ है, यही कर लेंगे इनका जो करना है। तो इसीलिए महाराष्ट्र के लोगों को जमीन के लिए काफी सारा आ, हुआ, ये कहते हुए कि डैम नहीं, डैम नहीं, डैम नहीं, लेकिन साइड में ये चल रहा है उसका ऑफशूट कि हाँ तलोदा जमीन, ये जमीन, वो जमीन, क्यों, है ना, जब लगातार कह रहे कि डैम नहीं तो क्यों ढूंढ रहे हो तलोदा में जमीन, है ना। लेकिन वो किया गया प्रोसेस, बताया गया इधर और लोगों को जमीनें दिया गया। लेकिन झाबुआ जो है वर्स्ट केस में आया, क्योंकि आ, मतलब उसमें कहा जा सकता है कि KMCS की भी भूमिका गड़बड़ हुई, है ना, क्योंकि KMCS का NBA के साथ वो रिश्ता नहीं बना कोर ग्रुप का, तो NBA ने जो है इधर छोड़ दिया कि ये ठीक है देखा जाएगा, तुम ज्यादा पढ़-पढ़ कर रहे हो, राहुल अलग जमीन दिखाने ले जा रहा है तो जाओ उसके साथ में, है ना, वो कर रहा है तो जाओ उसके साथ में, लेकिन तुम्हारा भी तो कर रहा था ना, तुम्हारे भी तो महाराष्ट्र के भी तो कार्यकर्ता जा रहे थे ना, या अब क्या कर लिया निमाड़ में सारे लोगों ने जमीनें ले ली या पैसा धर लिया और पूरे ही दलाली में लग गए, तो क्या कर लिया।
और बाय द टाइम मतलब वो KMCS का भी जो पीक पीरियड था वो मतलब वो मेन फॉरेस्ट का मामला था, वो मामले खत्म हो गए, तो हम लोग भी मतलब एक काफी देर तक वहाँ इसलिए टिके रहे कि नहीं कुछ और चलाना है, चलाना है, पुश करना है। लेकिन फिर ये हुआ कि ठीक है नहीं करना है लोगों को तो नहीं करना है, अपना कोई ऐसा तो है ही नहीं कि इसको गाड़ के रखना है झंडे को, तो वो डिसॉल्व हो गया, लोग चले गए। तो उस वजह से फिर वहां की लोकल ताकत नहीं बनी जो कि विस्थापन के मुद्दे को ले सके, ये नहीं बना। मतलब उस उस समय ये डिसीजन नहीं हुआ कि ठीक है NBA नहीं कर रहा तो चलो हम पूरी तरह से इसमें विस्थापन में कूद जाते हैं, वो डिसीजन नहीं हुआ वहां पर, है ना, क्योंकि वो हम सब भी उस समय तक संगठन से आधे दूधे छूट गए थे, ऐसे वैसे हो रहे थे। और राहुल ने उसके लिए काफी सारी कोशिश की, लेकिन वो पर्सनल लेवल पे की, तो इस वजह से, और उसके भी मतलब अलग कमिटमेंट्स थे उस समय, वो यहाँ नहीं था, वो बड़वा में कुछ और या रतलाम में, मुझे याद नहीं वो कहीं कर रहा था, अलग मतलब संगठन का काम ही कर रहा था वहां पर, लेकिन उसके चलते उसने कुछ कोशिश की, लेकिन वो तो बिल्कुल भी NBA को रास नहीं आई। तो फिर जो भी विस्थापन का बात करता है वो तो एक दुश्मन की तरह से पेश आ जाता है, तो राहुल बदमाश है, दलाल है, ये वो हो गया, है ना। और फिर लोगों ने भी मतलब वो काफी सारा कन्फ्रंटेशन भी हुआ गांव में, फिर कार्य अपने ही कार्यकर्ताओं ने कहा राहुल को कि तू ऐसे क्यों बात कर रहा है और नहीं करना चाहिए, तू सरकार से मिल गया है। तो उसने कहा ठीक है चला जाओ फिर, सरकार से मिल गया तो। तो वो सारा मतलब हर समय तो एक वो यात्रा मेरे को तो याद है कि जो एक यात्रा हुई थी ना जिसमें लोगों से कंसेंसस लेना था कि भाई अभी क्या करना है, तो वो लोक निवाड़ा में मैं गया था डूब के गांव में, है ना। और तब मेरा तो ये बहुत क्लियर था कि या तो तुम बोलो कि जब ये तय होना का प्रक्रिया था कि नो डैम या डैम, ठीक है, तो तो मेरा ये था, तो उस वक्त गांव में यही मीटिंगें हो रही थी कि अगर तुम तय करते हो नो डैम तो तुम ये सोच के चलो कि तुम्हें जमीन नहीं लेना है, तुम ये पहाड़ों पे जाके बसोगे, है ना। ये तुम्हारे अंदर अगर लास्ट है, इतना करने का हिम्मत है, तुम नो डैम में चले जाओ, है ना। तुम एक्सपेक्ट मत करना कि तुमको जमीनें मिलेंगी, क्योंकि उस समय हमको ये क्लियर हो गया था कि ये नहीं करने वाले लड़ाई, ये छोड़ देंगे बीच में, मतलब जमीनें नहीं भी मिलेंगी तो वो जस्ट फिजल आउट हो जाएंगे। तो वो हमारी तरफ से हमारा था अपना गिल्ट को दूर करने का या जो कुछ भी था, मतलब हमारे तरफ से हम बहुत क्लियर लोगों को ये बताया था KMCS की तरफ से कि हम इसमें नहीं हैं, और ये मत सोचना कि KMCS तुम्हें जमीनों की लड़ाई लड़ाएगा, है ना, क्योंकि वो नहीं करेगा, नहीं कर रहा KMCS ये काम, ठीक है। तो अगर तुम नर्मदा आंदोलन को ये या तो ये स्टैंड बताओ आंदोलन में कि हम जमीन के लिए लड़ना चाहते हैं, और अगर तुम कहते हो कि नहीं हम बांध रोकने के लिए लड़ना चाहते हो, तो ये आज ही तय कर लो कि हम जमीन कभी नहीं ले, हमको नहीं मिलेगी, हम पहाड़ पे चढ़ के जैसा भी होगा रहेगा, मजदूरी करेंगे। और हमने एक लड़ाई करी है, वो एक जरूरी लड़ाई है। ये हमारे तरफ से तो हम लोगों को, लेकिन लोगों को ऐसा होता है कि ये कह रहा है ये, लेकिन ऐसा थोड़ी होगा, ये तो अपना है, अमित तो अपने साथ रहता है, ये है वो, वो उस चीज को नहीं जज्ब कर पाते। और अल्टीमेटली तो मतलब उनको भी पता है कि हम ये कैसे कह सकते हैं कि डैम नहीं रोकना है, तो वो लोगों ने कहा कि हाँ डैम रोकने की लड़ाई करना है, तो हो गया। तो अल्टीमेटली मतलब ये हमको सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होने होता था, होने लगा मुझे लगता है कि मतलब डिसीजन तो लिया हुआ है, उसके बाद आप एक प्रोग्राम करते हो, तो क्या लोक निवाड़ा में अगर लोग कहते थे कि हाँ हमें डैम की लड़ाई नहीं लड़नी, तो क्या डैम की लड़ाई नहीं लड़ी जाती? लड़ी जाती। विस्थापन की लड़ाई नहीं लड़ी जाती उस पूरे लोक निवाड़े की, क्योंकि अल्टीमेटली लोक निवाड़े में को, और मतलब दूसरा क्या है कि आप जैसे हो, समझो आप एक NBA के कार्यकर्ता हो, आपको पता है कि हाँ नो डैम के स्टैंड में जाना है, आप जाते ही हो लोक निवाड़ा में कहने के लिए, लोगों को कन्विंस करने के लिए जाते हो कि डैम की लड़ाई, डैम रोकने की लड़ाई करना है। हमारा ये नहीं था मामला, हमारा ये मामला नहीं था कि हमने पहले प्री कंसीव डिसीजन लिया हुआ है और हमको वही करना है। मतलब एक तरह से पूरा चीज को आप डिसीजन को लेते हो, फिर आप लोगों को कन्विंस करते हो कि ये डिसीजन सही है, अगर कोई डिसेंटिंग वॉइस है तो उनको एलिनेट कर देते हो, है ना। ये सब हमको अच्छा नहीं लगता था, मतलब ये खराब लगता था ये पूरा चीज। लेकिन उसके अलावा मतलब ऐसा नहीं था कि उसकी वजह से हमारा नर्मदा आंदोलन से कोई झगड़ा है, कि व्यक्तिगत रूप से भी हमारी दोस्ती तो सभी से थी, है ना, ऐसे था। लेकिन ये नहीं होता था ना। तो जैसे मांगरोल, मुझे याद है कि तब मुझे याद है ये वो जो थी ना, क्या नाम है अपना, वसुधा दा गंवर मार्ग, तो मार्ग <laughs> भी एक ब्लैक लिस्टेड ग्रुप था ना, लाइक वाहिनी। लेकिन अपने हमारे वहां वो आ चुके थे, वो भी लड़के लड़की थे सारे। तो अट्ठा था कि अट्ठा का भी एक बड़ा रोमांस था, तो जिसको भी देश में मतलब दिल्ली टाइप के में जिसको भी कुछ रेवोल्यूशनरी करना होता था ना, वो अट्ठा जरूर आता था वो, है ना। तो बहुत सारे ऐसे वहां आ चुके थे और उनसे हमारी तो दोस्ती तो वही हर एक से जाती, कोई भी आएगा घर पे तो। तो ये भी उसमें थे संघर्ष यात्रा में। तो अब वो कि वो तो उनको तो पता था कि ये पूरा बड़ा होस्टाइल एटमॉस्फेयर है हमारे लिए, तो मैं ही एक था जो उनको जानता था और मेरे को तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी कि ये आ रहे हैं तो, तो साथ में हम चल रहे थे और जो भी बात होती है वो बात कर रहे थे। तो मेधा ने पीछे मुड़ के, मेरे को याद है वो आगे जा रही थी, उसने पीछे मुड़ के कहा कि अमित ये तो मार्ग वाले लोग हैं ना। तो मैंने कहा हाँ, तो उसने तो उसने उनको कहा कि आप लोगों का यहाँ काम क्या काम है, आप तो विस्थापन का बात कर रहे हैं ना, तो आप लोगों का यहाँ क्या काम है, तो आप लोगों को यहाँ जरूरत नहीं है इस यात्रा में रहने की। मतलब बहुत उसने पॉइंट ब्लैक, तो वो भी बेचारे सकपक आ गए। तो अब रात को कहाँ जाएंगे, रात के टाइम में ये कहीं किसी गांव में रुकने को जा रहे थे, फिर वो निकल गए वहां से कुछ ना कुछ करके। तो एक बार इसने मुझे मतलब ऐसे तो ऐसे था कि तो हमारा रोल हर समय ऐसा था कि हम सारे ऐसे लोगों से जुड़े हुए थे जो एंटी नर्मदा है, मतलब जो पुनर्वास वाले हैं, ऐसे हमारे सारे दोस्त दोस्त भी थे।
तो इनसे भी जैसे, इनसे मुझे याद है कि ये तृप्ति और ये अनिल और एक ये कमाट का राजेश करके था, तो शुरू में इनके साथ भी हमारा काफी चर्चा हुआ कि क्यों आ-, मतलब जब हम इस सब एज नर्मदा आंदोलन वहाँ नहीं जाते थे जब, है ना, तो क्यों आपने ये मामला लिया। ऐसे मुझे ये याद है कन्वर्सेशन कि, अ, उन्होंने ये कहा कि नो डैम करना एक बहुत बड़ी बात है, ये एशिया का सबसे बड़ा डैम बन रहा है और हम यहाँ पर हैं, और अगर हमें लग रहा है कि हम ये डैम नहीं रोक सकते तो क्या हम क्या करें, क्या हम कुछ नहीं करें, है ना। तो ये हमारे लिए संभव नहीं है, तो हम जो कर सकते हैं हम वो तो करें, क्योंकि हमको तो पता है कि ये फिका जाएँगे लोग अगर कुछ नहीं करेंगे तो। तो उन्होंने किया वो, और बहुत सिंसियरली किया, है ना, जो कुछ भी किया। अभी तो अभी आप NBA को भी क्वेश्चन कर सकते हो ना कि आपने जो किया उससे क्या निकला, डैम तो बन गया, तो फिर आपके इतने कट्टर विचार का क्या हुआ। तो ऐसे ये तोलने का पूरा, लोगों को तोलने का, अ, जो पूरा मामला था ना, वो हमको तो बिल्कुल सही नहीं लगता था। तो मतलब एक बात होती है कि आप संगठन का पूरा लीडरशिप, उसका विचार एक बात होती है, मतलब आ-, लेकिन एक दूसरी पूरी बात होती है जो इस काम में ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप एज ह्यूमन बींग्स कैसे हो आप, और कैसे आप इंटरेक्ट कर रहे हो या क्या दिखाते हो आप अपने इंटरेक्शंस लोगों को ना। तो हर समय एक, अगर आप हमारे साथ हो तो आप काम के हो, आप नहीं हो तो आप नहीं हो, ये हमको बिल्कुल नहीं जचता था। और बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हुए उस समय जिसमें हमको लगता था कि ये सही नहीं है मामला। देखो जैसे क्या होता था कि जब स-, विस-, कोई गाँव का भी व्यक्ति अगर तय करता था कि मेरे को जाना है, ठीक है, उसको बहुत गाली मिलता था उसको मीटिंगों में। तो आखिरी में सबने तुमने ले लिया ना यार, तो अब तुम देखो उसको कि तुमने कितना गाली दिया तुम्हारे ही एक गाँव वाले को, है ना, या तुम्हारे ही रिश्तेदार को कितना गाली दिया तुमने, क्यों दिया? क्योंकि उस समय तुमको लग रहा था कि नहीं जो हमारे साथ नहीं है ये तो पूरा एंटी स्ट्रगल है, ये है वो है, दलाल बन गया, हमारे स्ट्रगल को कमजोर कर रहा है, तो बहुत गाली देते थे। तो हमको बिल्कुल ये समझ नहीं आता क्यों गाली दे रहे हो भाई, ठीक है जाना है जाने दो ना यार उसको, क्या फर्क पड़ता है। फिर आखिरी में तुमने बनाया ना पुनर्वासित लोगों का संगठन बनाया ना, उनके बीच गए ना, क्यों? क्योंकि तुम्हें लगा कि अब ये लोगों का भी मुद्दा उठा दो चलो, तो फिर और प्रूव होगा कि डैम खराब है। तो फिर पहले क्यों गाली दिया उनको? फिर वहाँ जाने लगे, फिर चुपचाप जाने लगे कि नहीं अगर पुनर्वास में जाएँगे तो लोग क्या कहेंगे कि पुनर्वास वालों का भी कर रहा है, तो किसी और तरीके से कुछ करते रहो। तो ये सब शेडी मामला हो गया पूरा। ये सब हमको लगता था कि ये बहुत ही मतलब ये सामाजिक कार्यकर्ता जो, अ, है, है ना, इमेज, वो ये सब नहीं है। मतलब ये तो पॉलिटिक्स में ये सब होता है, अपने जैसे लोगों को ये सब नहीं करना चाहिए। तो ये लगातार ऐसे चीज़ें और बातें सामने आती थी, तो हमको मतलब इसलिए हमारा कोई मेन स्ट्रीम उसमें घुसने का इच्छा भी नहीं था कि इसमें अपने को घुस के कुछ करना है। लगता ठीक है ये अलग टाइप के लोग हैं, इनको करने दो जो करना है, और ठीक है रैली है तो जाएँगे, लोग तो जा रहे हैं तो जाएँगे।
तो बाद के दिनों में वो सब हो गया, लेकिन फेरकुआ में तो हम पूरे फुल फॉर्म में थे। बहुत बड़ा हमारे यहाँ से डेलीगेशन गया। हरसूद में पहली बार हमारे यहाँ से वो 300 का नंबर क्रॉस हो गया, कुछ 600 800 पहुँच गए ट्रकों में, और लगा कि हाँ कुछ यहाँ नया हो सकता है उस समय। फिर उस समय हमारा ये ग्रीन पार्टी ये वो करके चर्चाएँ चलने लग गया था कि ये कहाँ है। फिर उसी समय शायद ये कुछ चेकोस्लोवाकिया या कहाँ जाने को ये ग्रीन पार्टी जीत भी गई थी, तो ये पूरे देश में भी ग्रीन पार्टी ग्रीन पार्टी चल रहा था, left red and green red and green. तो उस समय काफी जोश में थे पूरे। लेकिन ये हर समय हमको लगता था कि एक तो हम, एक तो आदिवासी है ना, वो खुद ही बड़े सबड्यूड और इस टाइप के थे, मतलब जब बाहर निकल अपने जगह में तो वो बहुत स्ट्रांग थे, तो क्योंकि पूरे ही ग्रामीण थे जो ऐसे ऐसे लोग थे जो कभी जिंदगी में निकले नहीं घर से बाहर, और मतलब वही है कि एक पूरा इतने सदियों से आपको दबा के रखा है तो आपको तो इतना आसानी से निकलता नहीं है। शहर में जाके ही इंटिमिडेटिंग होता है, इतना बड़ा घर, सड़क, ये वो। तो वो हर समय ये सेंस होता था कि हम, हमारा संगठन, अच्छा हम सब भी जो थे ना, हम लीडर टाइप लोग नहीं थे, जो मतलब एक होता है ना नेतृत्व और पूरा स्ट्रांग और ये और वो डिटरमेंट टाइप्स नहीं थे पूरे के पूरे। तो वो हम हर जगह जाके हमको कभी नहीं लगता था कि हम ये पूरे जो लोग मंच पे बैठे ना इसके पार्ट हैं, कभी हमको लगा नहीं ना, हमें कोई उस तरह से देखता था, इसलिए हम थे भी नहीं वैसे, तो हमको देख के भी किसी को नहीं लगता था कि इस टाइप के होंगे कि इन्हें भी मंच पे बुलाना चाहिए। तो जैसे होता है ना कि अभी हरसूद में आ गए तो बाहर से जो भी शबाना आजमी आ गए या श्रीलता स्वामीनाथन आ गए, तो वो क्या श्रीलता तो है भी कार्यकर्ता ही है, लेकिन एक दमदार टाइप के आप पूरा, और खुद ही आप सोचते हो कि मैं हूँ नेता बेसिकली, कि आप सोचते हो कि हाँ मैं हूँ और मेरे को जो है रहना है लीडरशिप, लीडर। अपन सब ऐसे थे नहीं, तो हर समय हमारे को कभी भी ये लगता नहीं था कि हम जो है कोई भी मेन रोल अदा करने के लिए बने हुए लोग हैं। तो ठीक है, लेकिन उसमें हमारा मेन रोल मतलब इन टर्म्स ऑफ एक्शन नहीं है, ऐसा नहीं है, एक्शन में होता ही था हर समय। तो उसमें एक्शन में हमें हर समय हमको लगता था कि हाँ उसमें हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं था कि कहीं एक्शन कुछ हो रहा है स्ट्रांग तो वहाँ हमको घुसना ही है। लेकिन फिर ये जो पूरा डिसीजन मेकिंग ये वो था, वो हम भी शायद हमारे भी लिथार्जी था और हमको लगता था कि छोड़ो थोड़ा ये सब में घुसना नहीं फालतू, तो ऐसे हो गया। तो ग्रेजुअली फिर सभी का फिर ग्रुप में ऐसे हो गया कि फिर लोगों को, हमारे ग्रुप में मुझे लग रहा है कि कुछ लोगों ने तो सोच लिया कि फिर हमको अभी ये सब नहीं करना है नर्मदा वाले मामले में, ठीक है, अगर कुछ होगा बहुत कुछ गड़बड़ हो गया तो फिर ठीक है सब लोग लग जाएँगे, क्योंकि भाई अपने ग्रुप के कोई चार लोग फंसे तो ऑब्वियसली सभी लगेंगे। लेकिन जो रोजमर्रा का मामला है कि कहीं मीटिंगों में जाना है, ये करना है, वो करना है, वो सब नहीं जाएँगे। तो उसमें एक मैं जाता था, फिर सिल्वी जाती थी, जयश्री भी जाती थी, क्योंकि जयश्री तो आई नर्मदा से थी, तो ये होता था।
शायद एक ये था, अब मुझे ऐसे कोई उस समय के फीलिंग्स वो सब तो याद नहीं है। तो एक कहीं पर ये था कि ठीक है तो ये लोग जो है वो चला रहे हैं फुल टाइम इसी में लगे हैं पूरा तो ठीक है, फिर वो डिसीज़न जो ले रहे हैं उससे चल रहा है आंदोलन। प्रक्रिया चलाने का शुरू में मुझे याद है कि ये बातें हमने ज़रूर कहीं ना कहीं कही होंगी, और जैसे मजदूरी के मुद्दे को लेके मुझे याद है कि ये बात फ़र्स्ट टाइम ही हम जब बड़वानी आए थे किसी मीटिंग के में और वो ऑफ़िस में वो एक लड़का था ना, वो राजा राम और ये वो, जिन्होंने तुरंत ही बहुत जल्दी ही वो पुनर्वास वाले मामले में चले गए वो लोग। लेकिन उनके साथ बहुत नेचुरली हमारा रिश्ता दोस्ती बन गई थी कि हाँ ये तो बहुत सही मामला उन्हीं के थ्रू हमें ये पता लगा कि जो लोग नर्मदा आंदोलन की समिति में प्रमुख लोग हैं, उन्हीं के घरों में सौ सौ, दो दो सौ मजदूर चल रहे हैं और उनको क्या मजदूरी मिलती है, कैसे होता है तो ये बात हमने की थी। जाति का पूरा बात हमने किया था। और फिर यहाँ के भी जो प्रमुख कार्यकर्ता हैं, उनसे भी हमारा एक दोस्ती एज किसान भी बन गया ना। जैसे महेश भाई है, एक तरफ़ वो एक बड़े किसान थे, है ना, लेकिन दूसरी तरफ़ वो एक नर्मदा के कार्यकर्ता के रिश्ता भी बन गया उनके साथ। उनसे भी ये बात हो पाती थी हमारी कि देखो ये भी तो होता है। और वो भी इस बात को समझते थे कॉन्ट्रडिक्शन को, मुझे नहीं लगता वो नहीं समझते होंगे। वो समझते थे कि हाँ कहीं ना कहीं हमारे अंदर भी वो है, वो बातें निकली नहीं, है ना, क्योंकि उनके, उनको निकाल मतलब ज़रूरी नहीं है कि वो कॉन्ट्रडिक्शन पोज करता नर्मदा को, वो अच्छा भी कुछ कर सकता था, हमारा ऐसा मानना है है ना। इसीलिए सांप्रदायिकता का बात हम नहीं कर पाए नर्मदा आंदोलन के रहते हुए, है ना, बहुत मुखर होके। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर लोग बीजेपी के हैं, हिंदुत्व है, ये है, वो है, तो फिर वो कुछ गड़बड़ हो जाएगा। ये डर हर समय हमारे अंदर लीडरशिप में रहा, हमें ऐसा लगा कि नहीं कुछ गड़बड़ हो जाएगा ये मामला, है ना, तो इसको बंद करो, ये सब, ये वाला डब्बा खोलना नहीं है ये सारे चीज़ों का। तो कहीं ना कहीं हमने अपना रोल, हमें लगता है कि नहीं निभाया हमने, मतलब आंदोलन के सारे ही लोगों ने।
तो कुछ स्ट्रेटजीज जो नर्मदा आंदोलन की रही है उसके बारे में तुम्हारा, जैसे कि कोर्ट में जाना नहीं जाना, उसके बारे में तुम्हारी क्या राय है? डूबेंगे पर हटेंगे नहीं, ये जो नारा है और वो काफ़ी अमल में लाए भी लोगों ने, खेत अपने घर डुबाना, हमारे गाँव में हमारा राज। मैं और आगे बोलूँगी अगर ये तीन के बारे में तुम्हारी राय अगर बता सकते हो, ये अलग अलग रणनीतियाँ जो आंदोलन ने।
देखो, फ़र्स्ट टाइम जब डूबेंगे नहीं पर हटेंगे का जब नारा हुआ था ना, तो हमें सच में लगा था कि, मतलब मुझे लगा था कि हाँ ये बहुत सीरियस है, है ना, और मेधा व्यक्तिगत रूप से बहुत सीरियस है। हमारे ग्रुप में सब लोगों को ये आ, नहीं था कन्विक्शन, लेकिन मुझे लगा था कि बहुत सिंसियरली ये बात निकला, और निकला ही था शायद, मुझे अभी भी लगता है।
लेकिन फिर दो तीन साल बाद जब हर साल जन्म समर्पण आप घोषणा कर रहे हो और नहीं हो रहा है है ना तो फिर वो एक मजाक बन जाता है फिर वो मामले का। मतलब फिर किसी को भी लगने लगता है कि ये क्या हो रहा है है ना मतलब हर बार क्या ऐसा हो जाता है जिस वजह से वो टल जाता है है ना। और फिर सरकार ने भी सीरियसली लेना उसको बंद कर दिया। तो ये एक पॉइंट पे हमको मतलब वो स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी कितना सीरियस है है ना, वो शंका हो गया दिमाग में कि ठीक है, हर हर बार आप कुछ बोलते हो और फिर एक प्रोग्राम हो जाता है, डैम तो बनता जा रहा है, ओवर द ईयर्स आप देखते हो तो आपको लगता है अरे हम तो हर वक्त जीत की रैली, जैसे ये कि बड़ा हो गया था, हर बार विजय रैली निकालते हैं लेकिन डैम बनता जाता है। तो ये सब मतलब फिर लगने लगा कि ये पूरा एक ये नाटक टाइप बीच बीच में हो जाता है। लेकिन लोगों की क्या ताकत है है ना, और लोग कितने हद तक मरने के लिए कितने लोग गाँव के तैयार हैं, है ना, वो तो कभी नहीं होगा ऐसे एक्सट्रीम उसके लिए कि सारे लोग होंगे। तो इसीलिए वो शायद कुछ जत्थे का बात निकला था कि नहीं, कुछ लोग तो सिंबॉलिक रूप से इसको फुल लेंथ तक जाने के लिए कमिटमेंट करेंगे। और वो लोग एक माहौल में भी करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो एक दिमागी होता है, मुझे नहीं लगता है, वो एक इमोशनल होता है और उस माहौल में लोग करते हैं। आज उनको बोलोगे वो नहीं करेंगे शायद, लेकिन उस समय जो पूरा था आंदोलन का तेवर और पूरा एक जो उठाव था, उसके चलते भी लोगों ने तय किया कि ये करेंगे। तो मैं तो उसको ऐसे नहीं जज करता हूँ कि देखो बोला था करेंगे लेकिन कोई नहीं मरा ना, तो इसलिए सब बकवास था, ऐसा मुझे नहीं लगता है, ऐसा मेरा कोई वैल्यूएशन नहीं है। ठीक है, उस समय बहुत सारे लोगों को लगा था कि हाँ यही है, और आप जिन भी कारणों से, मुझे नहीं पता किन कारणों से, लेकिन आप नहीं वो किए, है ना, डूब तो आ गई, है ना, और घर चले गए लोगों के और बहुत सारा कुछ हो गया, डैम भी बनते जा रहा था। तो ये मतलब वो स्ट्रैटेजीज के बारे में फिर ये लगा कि हर समय एक स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी, है ना, जिसके एंड में हर वक्त रेपिटेटिव एक्सपीरियंस हुआ कि रेपिटेटिवली वो स्ट्रैटेजी फुल फ्लेज लड़ाई से पहले ही रुक जाती है। मतलब फिर आपको लगता है ना कि फिर आपका विश्वास कम होते रहता है, फिर आपको लगता है हाँ ठीक है यार, बोल रहे हैं ना डूब जाएँगे, ऐसे पिछली बार भी बोला था, होगा, जरूरी नहीं होगा। लेकिन हर समय ऐसे होता था कि कुछ लोग तो होते ही थे जो बहुत ज़्यादा उसमें इमोशनली पूरा घुस जाते थे पूरे मामले में, उनके लिए भी अच्छा नहीं होता है ना, क्योंकि वो भी रियलाइज, मतलब उनको अगर नहीं पता लगे तो बहुत अच्छा है, है ना, लेकिन अगर उनको ये कभी पता लगे कि देखो हम तो यहाँ कुछ और आ, सोच के पूरे मरने के लिए चले गए, लेकिन कुछ और जो है नेतृत्व ने कुछ और तय कर लिया या कुछ सोच के रखा है, तो फिर वो बहुत गलत बात हो जाता है ना।
तो फिर वो सेंस अगर लोगों को आने लगता है कि हाँ मतलब अब हर बार बोलते हैं भाई ये हो गया हो गया, कुछ नहीं होता, तो फिर लोग, लोगों को दिखने लगता है। फिर लोग इसीलिए भी सोचते हैं कि हाँ ठीक है, अभी काफी सारा कर लिया तो रैम तो नहीं रुक रहा, चलो भाई पुनर्वास ले लो, तो वो अपने अपने रास्ते में जाते रहे। तो डूबेंगे पर हटेंगे नहीं नारा मतलब ये सिग्निफाई करता है ना, क्योंकि फिर क्या होता है देखो, आप ही, आपके ऊपर सवाल उठता है ना। आपने बोला ये 20 कार्यकर्ता पूरे समर्पण दल बन गए, या फिर नेक्स्ट ईयर जब आती है डूब और फिर वो 20 नहीं डूबते तो उनका क्या होता है? तो ओवर ईयर्स आपको दिखने लगता है, दूसरों को दिखने लगता है कि भाई फिर क्या हुआ इनका जो आपने इतना सारा बोला था। तो फिर वो नारा आपके लिए झुटला जाता है और प्रॉब्लमेटिक बन जाता है। तो इसीलिए वो लीडरशिप को तो हर समय ये काम होगा ना कि आप एक चीज जो आपने बोल दिया, भाई बोल दिया, उस सिचुएशन में आपने जो तय किया वो आपने करा, लेकिन चेंज करना अपने स्टैंड को मुझे नहीं लगता कोई बहुत बड़ा मुसीबत का काम है, है ना। मतलब कोई हम झूठे बन जाएँगे दुनिया के सामने, क्यों बन जाएँगे झूठे? वो तो लोग ही पूरे झूठ में जी रहे हैं, उनके सामने झूठे क्या बस बनेंगे हम? हम तो साला जी रहे हैं वो नारों को। मतलब फिर आपका ऑडियंस ही चेंज हो जाता है, आपका ऑडियंस मीडिया बन जाता है, उनके लिए आप प्रोग्राम्स करने लगते हो, पूरा एक तरह से इवेंट मैनेजमेंट टाइप का मामला हो जाता है कि फिर पूरा एक रौनक जमाना, ये करना वो करना वो करना, क्योंकि प्रेस देखेगा, ये होगा वो होगा, तो फिर मतलब वो, वो चीजें चल नहीं सकती। वो तो ऐसा नहीं कि ये स्टेज शो नहीं है पूरा आंदोलन ना, कोई भी आंदोलन या संगठन कोई एक स्टेज शो नहीं है जहां आप इवेंट्स करते हो और वो इवेंट्स पब्लिसाइज होते हैं और सब कुछ ठीक हो जाता है, ऐसा नहीं होता। मतलब ये किसी का समझ है तो ये बिल्कुल ही गलत समझ है। मतलब मीडिया ने क्या किया, जैसे मेरे को याद है ये बॉम्बे का धरना, तो फर्स्ट टाइम मुझे याद, मेरे लिए ये बहुत बड़ा आई ओपनर था। जैसे हम सब बोलते थे कि भैया मीडिया जो है उसको आइकॉन्स चाहिए, है ना, उसको लेना देना नहीं है लोगों से, उसको आइकॉन्स चाहिए और उनको प्रमोट करता है मीडिया, उठाता है मीडिया, गिराता है, ये सारे बातें अपन बोलते रहते हैं। लेकिन मेरे लिए तो फर्स्ट एक्सपीरियंस था जब मैंने देखा कि कैसे मेधा एक नेशनल लीडर में ट्रांसफॉर्म हुई, है ना, मेरा ये समझ है उस प्रोग्राम से हुई, है ना, जो उसका धरना था। और इसका भी काफी सारा पूरा इसको पता था कि क्या है मीडिया के लिए, क्या करना है क्या नहीं करना है। काफी दिन तक वो भूख हड़ताल चली, लेकिन जैसे मतलब हमको बड़ा अजीब लगता था, जैसे वो जब धरना चल रहा था तो फिर वो बॉम्बे के, तुम थी उसमें ना, बहुत बड़ी तादाद में लोग आए थे और महाराष्ट्र के जो ग्रुप्स थे उन्होंने भी बहुत ज़बरदस्त उसके अंदर सपोर्ट था और पूरे देश से लोग आए थे। काफ़ी लंबी भूख हड़ताल वो चली थी, अभी दिन मेरे को याद नहीं है।
लेकिन वहाँ क्या हो रहा था कि जैसे लोगों की ऑफिस जाने वाले ना, उनके लिए भी एक, उनको लगता है कि कुछ भूख हड़ताल मतलब एक बहुत बड़ा और एक थोड़ा स्पिरिचुअल टाइप का पूरा मामला ना, तो वो पूरे दर्शन के लाइन लगा देते थे वहाँ पर। तो हम हँसते थे कि यहाँ डब्बा लगा देते हैं, चलो इनको दस रुपए दे के मेधा पाटकर को देखो जाके, और वो कुछ नहीं, वहाँ जाते थे वैसे प्रणाम करके आगे चले जाते थे। और भी लोग थे वहाँ चार्ज जो थे निकल जाते थे। मतलब हमारे लिए ये बड़ी अजीब चीजें थी सारी की सारी कि ये क्या है साला लोग कर रहे हैं और अपन इसको होने दे रहे हैं, मतलब अपन क्यों होने दे रहे हैं इसको, ये क्या दर्शन थोड़ी है साला, आप बैठो यहाँ के धरने में, इतना ज्यादा आपको प्रॉब्लम है, आप एक घंटा बैठो ना वहाँ के, वहाँ लाइन लगा के साला मूर्ति का दर्शन करके चले गए, उसे क्या मतलब है। तो फिर उसके बाद ये पूरा मीडिया अटेंशन बहुत हाई था, और जब ये ख़त्म हुआ वो धरना, तो वो मेरे को याद है कि वो पूरा जहाँ पंडाल था और वो एक स्टेज था दूर पे जहाँ पर ये हो रहा था, तो वहाँ से कुछ भाषण चल रहे थे लोगों के। तो फिर ये मेधा जो है उसको लेके, क्योंकि वो तो काफ़ी कमज़ोर हो गई थी पूरा भूख हड़ताल के बाद, तो उसको वहाँ से मतलब शुरू से नहीं गई थी, वो प्रोग्राम स्टार्ट हो गया तो गई, तो वो एक एली टाइप बन गई थी जिसमें जैसे इधर लोग बैठे हैं उसके साइड से उसको ले जा रहे थे, वो कोई कुर्सी पे बैठा के उठा के ले जा रहे थे। तो जैसे ही ये पंडाल से निकल गई तो पूरे फोटो वाले आ गए सामने ना, तो वो पूरा खट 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 मतलब सैकड़ों फोटोग्राफर्स जो है एकदम पूरा अटेंशन उनका, वो तो मतलब भाषण का तो कितना फोटो खींचेगा, तो वो तो चल रहा था, लेकिन ये पूरे के पूरे इधर आ गए है ना, और पूरा रास्ता यहाँ से लेके समझो वो तुम्हारा गेट तक होगा या अक्रॉस द रोड तक होगा, मंच तक जाने का पूरा टाइम उसको वो खट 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 करते रहे पूरा टाइम। मतलब एकदम आपको लगता है कि जैसे कुछ हो गया। और फिर वो मंच पे हुआ, तो वो फर्स्ट टाइम मैं देखा, और नेक्स्ट डे फिर वो पूरा टाइम धरने का जो है फोटोग्राफ्स टाइम्स ऑफ इंडिया में फ्रंट पेज आ रहा था, डेली फ्रंट पेज अटेंशन हो रहा था। वो बहुत फर्स्ट टाइम इतना ज़्यादा मीडिया अटेंशन नर्मदा आंदोलन को मिला था। तो इसको भी मैं लिखा भी था, मैं बीच बीच में मेरा आदत था मैं इसको कुछ नोट्स लिख के भेजते रहता था, तो उसको मैं लिखा था कि अब तुम मेधा से मेधा पाटकर बन गई, मतलब कैसे एक बन गया ना आइकॉन। और जब ये आइकॉन बन जाता है तो बहुत कम लोग ऐसे हैं जो उसको छोड़ के आप अपने नॉर्मल जीवन में चलते रहते हो। तो वो बन गया, तो उसके फिर अपने लॉजिक होते हैं। फिर मीडिया का काफ़ी पूरे मूवमेंट में मीडिया को यूज़ करना एक बहुत बड़ा बात रहा ही है हर समय ही। तो उस समय मीडिया ने बहुत उछाला पूरा आंदोलन को, और वो बहुत बड़ा बन गया और लोगों तक पहुंचा भी उसके माध्यम से, ऐसा नहीं कि नहीं पहुंचा, पहुंचा भी। लेकिन फिर जब नहीं मीडिया ने अटेंशन दिया तो फिर वो ऐसे लगा जैसे ख़त्म हो गया। मतलब हर समय अगर फिर आपका अगर मापदंड ये बन जाता है कि भाई ये है, तो फिर जब वो नहीं है तो फिर वो ख़त्म हो गया, फिर बाद में समझ आता है कि नहीं, ये थोड़ी हम आंदोलन आंदोलन तो है कि भाई लोग लड़ रहे हैं कि नहीं लड़ रहे, लोग क्या कह रहे हैं, लोग हैं कि नहीं है। तो कई बार हमको लगता था कि ये टू मच आउटसाइड चीज़ों के ऊपर से गवर्नड है पूरा। कोर्ट में क्या हो रहा है है ना, उसी में पूरा टाइम जा रहा है। फिर मीडिया में जा रहा है कि नहीं जा रहा है, कैसा जाएगा, कब जाएगा, ये होगा, वो होगा, सपोर्टर्स क्या कह रहे हैं, वो ग्रुप महाराष्ट्र का क्या कह रहा है, वो ग्रुप क्या कह रहा है। तो बहुत सारा चीज़ें मतलब आउटसाइड द क्षेत्र हो जाता है और वो फोकस हो गया, उसी के बारे में ज़्यादातर सोचते रहते हैं। तो फिर जब इसके लिए इतना टाइम है तो वो प्रोसेसेस चलाने के लिए क्यों नहीं टाइम है कि गांव-गांव में जाके बताना करना, तो ऐसे लगता था। तो वो स्ट्रेटजीज मतलब, लेकिन वो थी एक मास्टर स्ट्रेटजिस्ट तो, है ना, ऐसा हमको <laughs> लगता था कि ये काफी सारा सोच लेती है और कर भी देती है, मतलब वो उसको वो कर भी देती थी ना, ऐसा नहीं कि खाली सोच लेती। तो कहीं ना कहीं से अगर ये नहीं तो वो, वो नहीं तो ये, इस बार वो ग्रुप कमजोर है वो सपोर्ट नहीं कर रहा था, दूसरा कोई ना कोई कहीं से लोग इकट्ठे हो जाते थे। और क्योंकि एक मीडिया का बहुत बड़ा आंदोलन का हाइप बन गया तो लोग भी आते थे, सारे दुनिया से लोग आते थे, है ना, आए और मेधा के नाम से भी आए, आंदोलन के नाम से भी आए, तो ये सारा हो गया। लेकिन सैद्धांतिक रूप से हम इसको सही नहीं मानते थे, ना आज मानते हैं। और हमें लगता है कि ये लीडर का काम है, है ना, कि वो अपने से मीडिया अटेंशन हटाए, है ना, सही जगहों में मीडिया अटेंशन डाइवर्ट करे, सही इश्यूज पे डाइवर्ट करे, व्यक्तियों पे डाइवर्ट ना करे, चाहे वो बाबा हो, चाहे वो तुम हो, मैं हो, मेधा हो, कोई भी हो, है ना। ये आंदोलन का काम है, ये किसी भी मतलब ऑर्गेनाइजेशन का काम है ये देखने का कि नहीं ये नहीं होना चाहिए, है ना। तो कितना भी वो कहे कि मेधा को प्रेस कॉन्फ्रेंस एड्रेस करना है या नहीं करना है, कोई जरूरी नहीं है, कोई भी कर सकता है इसको, दस बार दस लोग करेंगे। तो ये हमें लगता था कि ये काम है हमारा और हम इससे सहमत नहीं थे, है ना। आप ये नहीं कह सकते हर समय ये कह के नहीं बच सकते कि अरे ये प्रेस वाले बदमाश हैं, हर समय फोटो ढूंढ के छाप देते हैं, ये करते हैं, ये कह के नहीं हो सकता है। जब आप ये कह सकते हो कि ये छापो तो आप ये भी कह सकते हो कि ये नहीं छापो, ये छापो। तो वो हमारा काम होता है करना कि, कि हम कितना इम्पोर्टेंस देते हैं इस तरह के फैक्टर्स को अपने मूवमेंट के अंदर। मुझे नहीं लगता कि नर्मदा के ग्रुप में वो एक कॉमन पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग कोई थी, हमें कभी नहीं झलकी, है ना, स्टेट के बारे में, इस पूरी व्यवस्था के बारे में, है ना, और उससे डील करने के लड़ाई के लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के बारे में हमें नर्मदा आंदोलन में कभी कोई नहीं दिखी वो। तो सीएमएसएस जो था उनकी एक क्लियर राजनीतिक अंडरस्टैंडिंग थी स्टेट के बारे में और उसको लड़ने के तरीके के बारे में, ठीक है। तो उसलिए वो आपका एक बेंचमार्क है कि भाई ये है हमारे सिद्धांत, अब हमको इशू थ्रैश करना है तो उसके बेसिस पे करेंगे। तो फिर उसमें व्यक्ति लेस इंपॉर्टेंट होते हैं और ये किसी भी पॉलिटिकल लड़ाई के लिए ये ही सही रास्ता है।
ठीक है, और लीडर को भी फिर लगने लगता है कि जो है आ, मतलब किस हद तक एक ग्रुप का सहभाग लेना है। तो बेसिस अगर कोई क्लियर पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो फिर वो बेसिस अल्टीमेटली वो ईगो प्रॉब्लम्स में चला जाएगा, इंडिविजुअलिस्टिक उसमें चला जाएगा। तो वो मुझे लगता है कि एक जो था ना, जो नर्मदा आंदोलन का हमको कमी लगता है, है ना, जिस वजह से जितना ज़्यादा वो उसके अंदर संभावना थी वो नहीं फुल्ली निकली। वो ये थी कि वो इशू में रह गया, है ना, और उसने लार्जर इश्यूज को लिया, विकास नहीं विनाश नहीं, लेकिन एक पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग न रहते हुए लिया। मतलब वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं था। बेसिकली हमारे लिए ये इम्पोर्टेंट ही नहीं है कि वो डैम रुका कि नहीं रुका, हम तो उसको ऐसे इवेल्युएट ही नहीं करते, है ना। वो लोग दूसरे करेंगे, कहते हैं कि भाई डैम नहीं रुका क्यों, तो क्या हुआ? तो हमारा आज भी जवाब ये होता है कि तो क्या हुआ, मतलब साला तुमको पता तो लगा कि डैम खराब है, है ना, ये तो हुआ। तो ऐसा नहीं है कि उस उससे हम, मैं तो जज नहीं करता हूँ उसको कि डैम नहीं रुका तो फेल हो गया, डैम हो रुक गया, मतलब फेल पास थोड़ी है इसके अंदर। अरे इतना सारा हुआ ना, इतने सारे लोग उद्वेलित हुए, उनको समझ आया कि नहीं आंदोलन भी कोई चीज़ होती है, ये विचार भी कुछ होता है, तो उसका सक्सेस है ये। मतलब कोई भी पॉजिटिव डायरेक्शन में होता हुआ काम फेल नहीं है, ऐसा हमको तो बहुत क्लियर है इस मामले में, तो कोई फेल पास का मामला नहीं है। अब उसमें यही है कि अगर और ज़्यादा कुछ आपकी समझ साफ होती है तो ऑब्वियसली आप और आगे जा सकते हो। तो जितना होप उससे निर्माण हुआ वो होप्स बहुत ज़्यादा इंडिविजुअलिस्टिक उसमें आके अटक गए ऐसे लगा, है ना, बाद में। और फिर वो मतलब जो आशा निर्माण हुआ ना कि हाँ ये आंदोलन से हम बहुत सारा कुछ आगे जा सकते हैं, है ना, और आंदोलन खड़े होंगे जगह जगह पर, ये होगा वो होगा, लेकिन वो सारा कुछ कोहेसिवली फिर पूरा एक लड़ाई में नहीं परिवर्तित हुआ ना। फिर डैम्स की लड़ाई अलग अलग ही डैम की लड़ाई ही होती रही, है ना। तो केवल एक रैलिंग पॉइंट की तरह आप सारे डैम वाले एक साथ इकट्ठे हो जाओगे वो बात नहीं है, या सारे विस्थापित इकट्ठे हो जाओगे, वो किसी एक लार्जर पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग के तहत चलते हुए आगे जाना करना, तो वो उस समय तो नहीं हुआ।
अमित, एक जैसे तुम्हारी बात से ऐसा लगता है कि जैसे कोर्ट एज अ स्ट्रेटजी जाना वो सिस्टम का इस हिस्सा है, तो स्पष्ट करोगे कि जाना चाहिए था कि नहीं, उसका फायदा हुआ नुकसान हुआ? मतलब एक तरफ ये सिस्टम में जितना मिल सकता है वो भी पुनर्वास या वो भी एक बात है।
मतलब एक है कि जो जमीनी लड़ाई है ना, मतलब लोगों की लड़ाई प्राइमरी है, ठीक है। अब उसके साथ चलते कोर्ट और सारा कुछ का मामला चलता है, तो वो सेंस दिखता है उसके अंदर। अब आपको दिख रहा है कि लोगों की लड़ाई ही नहीं है, तो कोई सेंस नहीं दिखता मेरे को उसके अंदर। आप जीत भी जाओगे ना तो भी कोई सेंस नहीं दिखता मेरे को। आप हो सकता है कोर्ट में जीत भी जाओगे ना, तो आजकल कर रहे हैं ना एडवोकेसी का पूरा इसीलिए चला ना कि सड़क पे लड़ाई मत करो, सभ्य लोग हैं, आओ बैठो बातचीत करो, कुछ we will resolve, we can resolve everything, we can resolve Iran Iraq, we can resolve dam क्या चीज है, सो लेट्स टॉक। तो वो मोड है ना एडवोकेसी का, तो फिर वो करो, फिर मत बोलो जन आंदोलन उसको, मतलब एक लोगों को एक प्रदर्शनी की तरह दिखाना थोड़ी है हर वक्त कि देखो कोर्ट को इंप्रेस करना है कि हाँ लोग भी हमारे साथ हैं, तो चलो हमको रैली निकालना जरूरी। तो लोगों की लड़ाई प्राइमरी है, है ना, और उसी से कुछ हासिल होगा, उसके बिना कुछ नहीं हासिल होगा, है ना, परिवर्तन नहीं होगा। इस सिस्टम से आप एडवोकेसी के माध्यम से भी, कोर्ट केसेस, प्रोग्रेसिव लॉज के माध्यम से कुछ ना कुछ चीजें और एक्सट्रैक्ट करोगे। एनआरईजीए आप कैसे देखोगे एनआरईजीए को, प्रोग्रेसिव लॉ है ना, ठीक है। लेकिन जैसे ही आप कहते हो कि नहीं ये सिस्टम तो पूंजीवादियों के लिए काम कर रहा है, फिर आप सोचोगे कि तो पूंजीवादी क्या क्या अभी गरीबों के लिए काम करने लग गया क्या पूंजीवादी, है ना। अगर आपको लग रहा है क्या करने लग गया, तो नहीं करने लग गया तो आप क्वेश्चन करोगे ना, फिर क्यों बना दिया इसने एनआरईजीए। तो हो सकता है आपके दिमाग में लॉजिक आएगा कि नहीं मार्केट को चलने के लिए तो पैसा चाहिए, लोगों को ताकतवर बनाना है, वो उसका मेन एजेंडा नहीं है। उसका मेन एजेंडा ये होगा ही कि पूंजीवाद का व्यवस्था चलता रहेगा इसके चलने से। दूसरी बात है कि ये लड़ाई एक डैम या एक जंगल कानून बदलने की नहीं है, एक व्यवस्था की लड़ाई है। तो उस लड़ाई में आपके पास जो भी हथियार है आप उसे इस्तेमाल करोगे। तो जब आपकी ये समझ जैसे ही डाइल्यूट हो जाती है और आप एक इशू सेंटर्ड बन जाते हो, तो फिर आपके लिए वो ही इंपॉर्टेंट बन जाता है, है ना। तो फिर आप लग जाते हो कि कोर्ट से ही निकल आए मामला, तो चलो यार ये तो हो जाएगा। फिर आपके लिए इंपॉर्टेंट ही नहीं है कि लोग हैं कि नहीं है। आज भी चल रहे हैं ना कोर्ट में लड़ाई, लोग कौन से हैं बताओ, लोग नहीं है, उसका यूज नहीं है, ऐसा नहीं है। तो यूज है उसका कि भाई ठीक है, उसकी वजह से अगर वो ये कह देता है कि नहीं मध्य प्रदेश को पैसा देना पड़ेगा लुहारिया को, तो पॉजिटिव है ना, अच्छा है। तो फिर वो पर्सपेक्टिव से देखोगे तो ये सब टूल्स हैं और आपको इनके लिमिटेशन भी पता है कि भाई ठीक है ये हद तक ये टूल है, इसको मैं इस्तेमाल कर रहा हूं, जितना भी निकलेगा निकलेगा। लेकिन अब चक्कर क्या होता है कि आप लोग तो पांच हो, है ना, तो आप पांच लोग पूरे लगे कोर्ट में, तो आपके गांव का पूरा प्रक्रियाएं ठप हो गया। फिर ग्रेजुअली आप इतने ज्यादा उसमें इन्वेस्ट कर दिए और सोच कन्विंस हो गए कि वही आपको मेन काम लगने लगा।
और अब हम जब देखते हैं कि क्या हुआ उससे, है ना, और हम अब क्या फोर्सेस को देख रहे हैं, तो फिर आप हर समय पाओगे कि उस समय के हमारे डिसीजंस बहुत लिमिटेड थे, है ना। लेकिन आपका कोई भी लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव नहीं है, किसी संगठन का नहीं है कि आप 10 साल बाद क्या, अभी सब बोलते हैं कि कार्यकर्ता नहीं है, तो क्या स्कीम आप चला रहे हो जिससे 10 साल बाद आपके पास 10 कार्यकर्ता होंगे? कोई चला रहे हो क्या? नहीं चला रहे हो। तो फिर कैसे आप लंबी लड़ाई के बारे में सोच रहे हो? तो वो मतलब मुझे नहीं लगता कि ऐसा क्लियरली मैं ये कहना कहना सही होगा कि उस समय ये नहीं करता वो नहीं करता तो ये सही हो जाता वो गलत हो जाता, कोर्ट में जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। वो तो आपका बहुत सारा सिचुएशन पे तय होता है, और जैसे मैं कहा आपका क्या एम है उस पर तय होता है ना। अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार अब कुछ भी करके देखो ये झाबुआ के लोगों को जमीन का मामला रिजॉल्व होना चाहिए, चलो ठीक है कुछ भी हो गया डैम का, तो उसके लिए जो कुछ भी हो आप वो करोगे, है ना। आप सिद्धांत लेके नहीं बैठे रहोगे कि यार ये लड़ाई गलत है, व्यवस्था जब तक नहीं बदलेगी कुछ नहीं होगा, मरने दो लुहारिया को, है ना, ऐसे नहीं बोलोगे। मतलब हो सकता है आप बोलोगे, हो सकता है आप ये डिसीजन लोगे कि हाँ ठीक है कुछ लोग तो मरेंगे हर समय, होने दो इनका जो हुआ, कोई फर्क नहीं पड़ता इतने लंबे मतलब हिस्ट्री के ट्रेजेक्टरी में। और हो सकता है आप ये बोलोगे कि नहीं यार मैं तो ये नहीं, ये व्यवस्था व्यवस्था कभी नहीं बदलेगा, इसको मेरा तो एम है कि ये पांच परिवार का कुछ हो जाए, चलो मैं कहीं से भी ना सपोर्टरों से ज़रा बीस लाख रुपए ला के इनको मैं जमीन दिला के फिट कर देता हूँ, खत्म कहानी। ये भी सोच सकते हो आप, क्यों सरकार से ही क्यों लेते रहना होगा। तो कुछ भी आप, तो ऐसा नहीं है वो सही हुआ गलत हुआ, लेकिन आ, मतलब अल्टीमेटली आप कहाँ जा रहे हो, है ना, आपका क्या सोच है, उन चीज़ों से आप तय होते हो।
तो ये स्ट्रेटजी जैसे हमारे गांव में हमारा राज,
ना, मुझे लगता है हमारा गांव में हमारा राज जो है मामला है ना, तो गांव तो एक सामाजिक इकाई तो था एक तो, और शायद ये बताया जाता है इतिहास में जो पढ़ते हैं कि किसी समय में वो आ, ऐसी व्यवस्था थी जिसके अंदर आपको बाहर से कुछ ज़्यादा लाना नहीं पड़ता था, आपका अनाज खुद पक रहा है, दैनिक ज़रूरतों की चीज़ें हैं वो वहीं की वहीं बनने लगी। तो हमारा गांव हमारा राज एक ऐसे इकोनॉमिक मॉडल को रिप्रेजेंट करता है जिसमें आप कहते हो कि वो सारा कुछ गांव में ही होगा। तो गांव एक मेरे समझ में कोई आर्थिक इकाई नहीं है सेल्फ सफिशिएंसी की, जिसको कि आप बहुत ज़्यादा प्रमोट करो। अब आदिवासियों और दलितों की दृष्टि से तो वो सामाजिक इकाई भी कोई खास अच्छी नहीं थी, क्योंकि अगर गांव के अंदर बोलबाला उच्च वर्ण का है, उच्च वर्ण का है, कास्ट का, तो फिर मैं क्यों गाँव को मानूं? मतलब अंबेडकर का, फुले का पूरा आंदोलन यही था ना कि निकलो गाँव से, शिक्षा लो और निकलो गाँव से, और ये पूरा जो ब्राह्मणवादी व्यवस्था है इसको तोड़ो। और उन्होंने कहा कि नहीं, अंग्रेजी सीखो और निकलो इनसे आगे यहाँ से, ये जात पात के चक्कर से। धर्म को उन्होंने नकारा, तो उन्होंने समाज की पूरी जो गाँव के अंदर के जो व्यवस्था थी उसको नकारा उन्होंने। तो हमारा गाँव, हमारा राज्य, हमारे, मेरे हिसाब से कोई बहुत बड़ा आदर्श स्थिति नहीं है। मतलब कोई वो मुझे नहीं लगता कि वो सही है सिद्धांतिक रूप से, आर्थिक और उसके मामले को देख के, जो कि ज़्यादातर अपने देश में तो फ्यूडल गाँव है ना, मतलब आदिवासी इलाकों में भी है, मध्य प्रदेश में भी ये पूरे जो बुंदेलखंड इलाके हैं, सतना और ये सारे इलाके हैं, तो वहाँ आदिवासी है लेकिन पूरा एक फ्यूडल सिस्टम है। तो आप गाँव कैसे करोगे फिर? तो जैसे ही आप कुछ उन विचारों को तोड़ते हो, जात के हो, जन या महिलाओं की समानता की बात करते हो, है ना, तो फिर वो ढांचे, सामाजिक ढांचे टूटते हैं। वो तो नारा तो था कि हमारे गाँव में हमारा राज, लेकिन वो मेनली इसलिए था कि तुम हमारे गाँव में नहीं आ सकते, तुम आओगे हम भगा देंगे, उस सेंस में वो था हमारे गाँव में हमारा राज, है ना। लेकिन ये जो नारा था वो तो मेरे ख्याल से वो गढ़चिरौली या कहीं पे ये शुरू हुआ था ना, जिसमें उन्होंने कहा कि हमारा गाँव हमारा राज, फिर उसमें से एक वेरिएशन निकला कि हमारे राज का सवाल नहीं है, यहाँ राज कोई नहीं करेगा, तुम ही राज करोगे तो हो सकता है तुम भी शोषण करोगे भाई, है ना। तो ये शब्दावली गलत है। तो उन्होंने निकाला कि हमारे गाँव में हम सरकार, है ना, मतलब जो भी निर्णय लेने हैं वो हम लेंगे, ऐसा राज करने वाला मामला नहीं है कोई यहाँ पर। नर्मदा आंदोलन में तो हमारे गाँव का हमारा राज का मतलब ये था कि भाई हमारे गाँव में पुलिस आएगी तो हम भगा देंगे, है ना, या हमारे गाँव में तुम आओगे कोई भी सर्वे करने का हम भगा देंगे, हमारे गाँव में हमारा राज है। उसका मतलब और कोई उसमें वो नहीं थे। तो मतलब एक चीज में हमारा था कि ये वायलेंट स्ट्रगल में मेरे को नहीं लगता था कभी, ना अभी लगता है, और वो कुछ भी कारण हो सकता है, मतलब मेरे को खुद मेरा टेम्परामेंट नहीं है वायलेंस उसमें जाना, ऐसे भी हो सकता है, मतलब ज़रूरी उसमें कोई वैचारिक वो है ऐसा मेरे को नहीं लगता है। वो आप अपने अपने व्यक्तित्व के हिसाब से भी आप थ्योरीज सूट कर लेते हो अपने आप को ना। ऐसा मेरे को लगता है कि वो रास्ता से नहीं पहुँचने वाले, क्योंकि बेसिकली वायलेंस जो है वो परपेचुएट करता ही है वायलेंस को, ऐसा हर समय दिखता है, हर उदाहरण में दिखता है। तो वो बहुत क्लियरली मुझे लगता है कि वो रास्ता नहीं है।
तो वो एक था। दूसरा ये वोट में आ गया तो वोट में भी मुझे खास विश्वास नहीं है। इस इस वाली जो वोट वाली जो व्यवस्था है ना, उसमें मेरे मन में भी बहुत सारे सवाल हैं कि जब आप एक तरह से विकेंद्रीकरण की बात करते हो तो फिर क्यों सारे निर्णय होंगे? फिर मतलब उसका एक फ़िज़िकल एलिनेशन कि यहाँ का बंदा दिल्ली जाके हज़ार किलोमीटर दूर बैठेगा तो वो कहाँ तक वो अपने लोगों से निर्णय लेगा? क्या हर मामले में कितना भागीदारी होगा क्षेत्र के लोगों का? कैसे तय होगा राष्ट्रीय नीति? क्या सारे देश के लोग कुछ बहस कर रहे होंगे क्या कि नहीं कर रहे होंगे? कि ठीक है, मेरे लिए ये तय करेगा। तो फिर क्या होगा ग्राम सभा का या कोई भी ऐसे मतलब सामूहिकता का? मतलब अभी जो दिख रहा है वो एक रास्ता ये दिख रहा है कि हाँ जैसे हमको ये बहुत क्लियर, बहुत ज़्यादा लगा कि हम विरोध की राजनीति करना बहुत अच्छा सीखे हैं पूरे जन संगठनों के और पुराने सभी आंदोलनों के समूह से, है ना अनुभवों से। तो हमें क्रिटिकल थिंकिंग हमारा बहुत ज़्यादा हो गया। ये गलत है, वो गलत है, क्या गलत है हम पूरा उसका बाल का खाल निकाल सकते हैं ना। लेकिन क्या सही है में हम पढ़े नहीं हैं। तो हम जो आधारशिला शुरू करा ना, उसका एक मकसद ये था कि हम क्या सही है भाई, चलो बहुत सारा हो गया कि क्या गलत है। अभी सही क्या है वो कभी सोचना तो शुरू करें। मतलब क्या सही है उसकी ओर भी आपको इससे कहीं ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा ये बताने में कि क्या गलत है। नए समाज का जो बनने का जो पूरा सपना है ना तो उसकी एक लड़ाई है कि हाँ वो व्यवस्थाओं में सत्ता को हासिल करके लड़ना, एक ये पूरा इसी पे ज़्यादा फोकस है पूरे आंदोलनों का और उसका। उसकी दूसरा पहलू ये भी है कि वो व्यवस्थाएँ कायम करना। अगर हमको लगता है ना कि हमारी स्वास्थ्य व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए तो चलो हम वैसी बनाएँगे, है ना, उसमें बहुत एफर्ट लगेगा। उतने से ज़्यादा लगेगा हमको जो अभी हम पिछले दस साल में देख रहे हैं, जितना संगठन बनाने में नहीं लगा। क्योंकि संगठन में तो उनको पता है नहीं जाएँगे तो साला निवारण नहीं मिलेगा तो भूखे मरेंगे। लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है। मतलब समझो आपको अपनी स्कूल बनानी है, जो कम्युनिटी चलाएगा, कम्युनिटी देखेगा, पैसा कहाँ से आ रहा है कम्युनिटी देखेगी, फंडिंग एजेंसी नहीं देगी, कोई नहीं देगा, है ना, क्या पढ़ाएगा हम देखेंगे। वो बहुत मुसीबत है, क्योंकि उसमें किसी को इंटरेस्ट नहीं है कुछ भी करने में, क्योंकि ठीक है यार वो तो उनका काम है ना कराना, सरकार का काम है लिटरेसी करना, वो करेगा ना, हम ये सब क्यों सोचें। तो जन संगठन भी कहता है हमारा काम क्या है, मास्टर आ रहा है कि नहीं देखना, मास्टर मगर बुक कैसे बननी है वो एनसीईआरटी डिबेट करता रहे, है ना, वो कुछ दिल्ली में बैठे हुए बुद्धिजीवी डिबेट करता रहे। तो आपको रोल नहीं है कि नर्मदा डैम इशू उस बुक्स में कैसे रिफ्लेक्ट हो रहा है, हम लड़ेंगे उसके लिए, है ना, या आदिवासियों का पूरा क्या चरित्र पूरे देश के किताबों में बताया जा रहा है, उनके प्रॉब्लम्स क्या दिखाए जा रहे हैं, वो हमारा रोल नहीं है, है ना, हम हम जो कर रहे हैं तो उसको हमें, हमारे लिए भी जस्टिफिकेशन चाहिए ना। तो हमारा जस्टिफिकेशन यही है कि जो भी नए समाज की हम कल्पना करते हैं उसकी व्यवस्थाएँ खड़ी करने का प्रयोग होना जरूरी है, ठीक है।
तो एक तो ये है, वो चाहे स्वास्थ्य में हो, हेल्थ शिक्षा में हो, जंगल में हो, प्रजातंत्र के प्रक्रियाओं में हो। आप बोलते हो ना प्रजातांत्रिक प्रक्रियाओं, लेकिन क्या आपने कुछ ऐसे वैल्यूज डाल दिए कुछ पीढ़ी में जिससे वो अपना डिसीजन पंचायत में बोल सकते हैं जाके, कोई भी आदमी, इतना दम आ गया क्या उसके अंदर? आ गया तो अच्छा है, सफल हो गया वो, नहीं आया तो कुछ मतलब नहीं है, मतलब और जरूरत है काम की। तो ये बनाना, वो जो हमारा जो भी जो कुछ भी हमारा नेबुलस सपना है कि ऐसा होगा वैसा होगा, वो सुबह कभी तो आएगी, तो वो कौन सी सुबह आने वाली है उसका ब्लूप्रिंट आपका तैयार तैयार नहीं मिलने वाला कहीं से, और इवॉल्व करते करते ही होगा और लोगों द्वारा करते करते ही वो इवॉल्व होगा।